Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 20th of April 2022. तो गाइस आज है तारीख 20 अप्रैल 2022 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज के The Hindu complete newspaper को। The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को Pdf link के नाम से एक लिंक मिल जाएगा। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे यह चैनल ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आप लोगों को डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है स्ट्रेट ऑफ डवर को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड। अच्छे से मैप में देखना, देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि यूपीएससी प्रीवियस ईयर 2011 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। बात की गई है ब्रेंट क्रूड ऑयल के बारे में। देखो अब क्या है क्रूड ऑयल के बारे में काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी मैं आपको प्रोवाइड करवा चुका हूँ, काफ़ी बार हम लोगों ने पढ़ रखा है, तो डेफिनेटली आप लोग इस क्वेश्चन को बहुत आराम से सॉल्व कर पाओगे। पूछा गया in the context of global oil prices Brent crude oil काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहता है। तो ब्रेंट क्रूड ऑयल को लेकर तीन स्टेटमेंट्स यहाँ पर दी गई हैं और पूछा गया कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। पहली स्टेटमेंट यहाँ पर बोलती है कि ब्रेंट क्रूड ऑयल बेसिकली एक क्लासिफिकेशन है क्रूड ऑयल का। दूसरा स्टेटमेंट इसका सोर्स नॉर्थ सी है। तीसरा स्टेटमेंट इसके अंदर सल्फर नहीं होता है। अब यहाँ पर ऑप्शन पर आते हैं, ये दो स्टेटमेंट हो गए। अब आपको बताना यह है कि आखिरकार कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। ऑप्शन ए सेकंड वाला करेक्ट है, ऑप्शन बी फर्स्ट और सेकंड करेक्ट है, ऑप्शन सी फर्स्ट और थर्ड करेक्ट है, या फिर ऑप्शन डी तीनों ही करेक्ट है। तो इसका सही आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी जाकर इसको चेकआउट कर सकते हो। अदरवाइज इस प्रकार से आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो के लास्ट में मैं आपके साथ इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन करूंगा। तो चलो शुरुआत करते हैं। फिलहाल तो हमारे पेज नंबर वन पर आज कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है जो एग्जामिनेशन से हम लोग अपने रिलेट कर पाएँ। डायरेक्टली चलते हैं इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। देन आज का हमारा सबसे पहला आर्टिकल ये वाला आता है। काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर जो कि हम लोग यूज़ कर सकते हैं अपने एग्जाम के अंदर। बात की गई है गुजरात के अंदर अभी हमारे जो पीएम है वो तीन दिन के विजिट पर गए और इस तीन दिन के विजिट पर काफ़ी सारी चीज़ों का इनॉग्रेशन यानी उद्घाटन किया गया है। साथ साथ यहाँ पर बताया गया गुजरात के अंदर जो डेयरी कॉम्प्लेक्स है उसका भी उद्घाटन कर दिया गया है हमारे पीएम मोदी के थ्रू।
ये यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दी गई है। अब जो ये डेयरी कॉम्प्लेक्स है, डेयरी कॉम्प्लेक्स के साथ साथ पोटैटो प्रोसेसिंग फैसिलिटीज़ भी यहाँ पर लगाई गई हैं। साथ ही साथ यहाँ पर बताया गया गुजरात के अंदर जो बानस डेयरी है वहाँ पर जाकर एक नया प्लांट की ओपनिंग करी गई है, ठीक है। तो मतलब डेयरी सेक्टर के लिए काफ़ी कुछ किया है। साथ ही साथ जो विमेन मिल्क सप्लायर्स हैं उनके साथ बातचीत करिए, फार्मर्स के साथ में कनेक्ट करने की कोशिश की गई है। साथ ही साथ यहाँ पे बताया गया जो ये नया डेयरी का कॉम्प्लेक्स है ये बहुत कुछ प्रोड्यूस करने वाला है। लगभग एक दिन के अंदर ये इसकी जो कैपेसिटी है वो लगभग 30 lakh litres of milk produce करेगा। साथ साथ 80 tons of butter, 20 tons of condensed milk, ठीक है, 1 lakh litre of ice cream and six chocolates, sorry six tons of chocolates per day यहाँ पर ये प्रोड्यूस करेगा, ऐसा यहाँ पर डेटा के अंदर बताया गया है। साथ साथ यहाँ पर जो पोटैटो प्रोसेसिंग प्लांट लगाया गया है ये क्या करेगा, ये यहाँ पर पोटैटो को प्रोसेस करेगा, जैसे कि यहाँ पर चिप्स बनाए जाएंगे, आलू टिक्की, फ्राइज और पैटीज़ वगैरह यहाँ पर बनाई जाने वाली है, जिसको यहाँ पर एक्सपोर्ट किया जाएगा अलग अलग देशों के अंदर, ठीक है। तो ये चीज़ें ओपन की गई हैं गुजरात के अंदर में। ये जो नया डेवलपमेंट है इससे बहुत बड़ा बूस्टअप मिलने वाला है वहाँ की इकॉनमी को, ऐसा मेंशन किया गया। साथ ही साथ लोगों को रोज़गार मिलेगा, लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आएंगी। तो ये था हमारा एक छोटा सा आर्टिकल। बट अभी यहाँ पर क्या है, इतनी इन्फॉर्मेशन आप ध्यान रख सकते हो क्योंकि आने वाले टाइम पर इस आर्टिकल को और भी ज़्यादा कवरेज मिलने वाला है। लेकिन मैं आपको यहाँ पर डेयरी सेक्टर को लेकर कुछ इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, जैसे मैंने आपके साथ पहले भी डिस्कस कर रखा है, ठीक है, कि आखिरकार हमारा डेयरी सेक्टर कहाँ पर स्टैंड करता है, ठीक है, और मतलब इसका कंट्रीब्यूशन हमारी इकॉनमी के प्रति बहुत ज़्यादा है। अगर हम लोग इसके ऊपर थोड़ा सा और काम करें तो डेफिनेटली यहाँ से और भी कुछ हम लोग अचीव कर पाते हैं। अब फिलहाल हम लोग देखें तो इस आर्टिकल को सिंपली आप लोग जीएस पेपर थ्री एग्रीकल्चर के साथ साथ इकोनॉमी से रिलेट कर पाओगे, क्योंकि अभी हमने बात करी है इकोनॉमी बूस्ट होगी, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ेंगी, फिर उसके साथ साथ हमने अभी एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में बात कर ली, डेयरी के बारे में बात कर ली है, तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि दोनों ही पेपर्स आप इसको रिलेट कर पाओगे। अब बात करें डेयरी सेक्टर के मामले में तो India जो है वर्ल्ड का लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसिंग कंट्री है। दुनिया में यहाँ पर जो भी कंट्रीज़ दूध का प्रोडक्शन करती हैं उसमें one of the top country Bharat भी आता है। भारत के अंदर सबसे ज़्यादा दूध का प्रोडक्शन होता है। इनफैक्ट अगर हम लोग डेटा वाइज चर्चा करें तो दुनिया भर में जितना भी दूध का प्रोडक्शन होता है उसका बाईस परसेंट यहाँ पर भारत करता है। उसके साथ साथ पूरे एशिया की बात करें तो एशिया के टोटल मिल्क प्रोडक्शन का लगभग 57% यहाँ पर India ही प्रोड्यूस करता है, ये आप लोग देख पाओगे। साथ साथ जो मिल्क प्रोडक्शन है India का वो लगभग बहुत तेज़ी से ग्रो हुआ है पिछले कुछ सालों में। इनफैक्ट आप देख पाओगे 1951 के अंदर 17 मिलियन टन के आसपास हम लोग प्रोडक्शन करते थे। वही डेटा 2018-19 के अंदर, मतलब यहाँ पे फ़र्क जो है वो ज़मीन आसमान का हो चुका है। पहले 17 मिलियन टन तक का प्रोडक्शन किया करते थे, लेकिन 2018-19 में ये पहुंच गया था 187.7 मिलियन टन्स का।
तो ये यहाँ पर डेटा हमारे पास आप देख पाओगे कि लगातार मिल्क प्रोडक्शन में India ने काफ़ी कुछ अचीव किया है। अब क्वेश्चन ये है कि इसका इंपॉर्टेंस क्या देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंस ये है कि डेयरी यहाँ पर इकलौता एग्री प्रोडक्ट आपको देखने को मिलेगा जिसकी मार्केट वैल्यू 70 से 80 प्रतिशत देखने को मिलती है, जो कि फार्मर्स के साथ डायरेक्टली शेयर कर ली जाती है। मतलब फार्मर्स को डेफिनेटली बहुत सारा बेनिफिट यहाँ पर मिलता है। और आज के टाइम पर आप देख पाओगे जो रूरल एरिया है, खासकर रूरल इकॉनमी है, उसके अंदर डेयरी सेक्टर एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन देती है। गाँव की इकॉनमी के अंदर एक सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन डेयरी सेक्टर का है। साथ ही साथ फार्मर्स की जो लाइवलीहुड है वो इंप्रूव होती है, ऑब्वियस सी बात है, उनको अच्छा पैसा मिल रहा है, उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंप्रूव होता है, जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर क्रिएट होती हुई नज़र आती हैं और भी बहुत सारी यहाँ पर आप कह सकते हो बेनिफिट्स इस सेक्टर से हम लोग को मिल जाता है। लेकिन क्वेश्चन यह है कि सिर्फ फ़ायदा ही नहीं है, यहाँ पर चैलेंजेस भी काफ़ी सारे हैं, प्रॉब्लम्स भी हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स जो डेयरी सेक्टर में हम लोगों को फेस करनी पड़ती है वो है कि हमारे पास प्रॉपर पैकेजिंग और लेबलिंग सिस्टम नहीं देखने को मिलेगा। ठीक है, मिल्क या फिर मिल्क प्रोडक्ट्स को हम लोग प्रॉपर पैकेज नहीं कर पाते या फिर प्रॉपर इसकी लेबलिंग नहीं कर पाते हैं। ठीक है, फिर उसके बाद अब प्रॉपर पैकेजिंग लेबलिंग नहीं होगी तो उसके साथ साथ हमारे पास मार्केट इंटेलिजेंस भी नहीं है, तो उसकी हम लोग मार्केटिंग भी नहीं कर पाते। अगर मार्केटिंग करें तो और ज़्यादा यहाँ पर आप कह सकते हो कि इसको हम बेच पाएंगे, साथ ही साथ आप कह सकते हो कि फिर उसका प्रोडक्शन भी यहाँ पर उसी के बेसिस पर बढ़ाना भी पड़ जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर और क्या बताया गया, देखो ब्रांड बिल्डिंग के अंदर भी सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिल जाती है, कोई ब्रांड प्रॉपर बन नहीं पाती है। ठीक है, फिर साथ ही साथ एक प्रॉब्लम ये भी होती है ना कि जब भी हम लोग दूध को या फिर डेयरी प्रोडक्ट्स को एक पर्टिकुलर जगह से दूसरे पर्टिकुलर जगह पर ट्रांसपोर्ट करते हैं तो वहाँ पर हमें कोल्ड चेन की फैसिलिटी चाहिए होती है, वहाँ पे स्टोर करने की फैसिलिटी चाहिए होती है। ठीक है, कि कोल्ड एरिया के अंदर, तो वो फैसिलिटीज़ भी हर जगह पर अवेलेबल आपको नहीं देखने को मिलेंगी। क्लियर हुआ? तो ये यहाँ पर सिचुएशन आपको देखने को मिल जाएगी डेयरी सेक्टर के रिगार्डिंग। तो एक आर्टिकल की इन्फॉर्मेशन दे दी मैंने आपको, साथ ही साथ डेयरी सेक्टर की अलग से इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करवा दी गई है। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर जो लाइक का बटन है उसको दबा देना। हमारा जो टारगेट है वो रोज़ाना फाइव के प्लस लाइक्स का होता है, तो आज भी आप लोग को उसको अचीव करना है। और बहुत सारा इंपॉर्टेंट डिस्कशन है आज के इस वीडियो में, बहुत सारे इंटरेस्टिंग आर्टिकल्स हैं जहाँ पे बहुत कुछ नया जानने को मिलेगा, वो भी मैं आपको कवर करवाऊंगा। ओके, अब इसी आर्टिकल के बाद में आपको नेक्स्ट आर्टिकल ये देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे बात की गई है, डब्ल्यू एच ओ के चीफ ने बोला है India जो है वो लीडर है ट्रेडिशनल मेडिसिन के अंदर में। अब ये मुद्दा क्या है, कैसे स्टार्ट होता है, वो सारी बातें हम लोग कवर करते हैं। हुआ क्या, हमारे पीएम मोदी ने ट्यूसडे में, मतलब कल के दिन क्या हुआ, W H O global centre for traditional medicine का भी उद्घाटन कर दिया है, इसका भी यहाँ पर नींव रख दी गई है। ये भी कहाँ पे हुआ है, ये भी गुजरात के अंदर हुआ है, क्योंकि मैंने आपको बताया ना गुजरात के अंदर तीन दिन के विजिट पर गए हमारे पीएम। अब क्या हुआ, गुजरात के जामनगर में इसका भी फाउंडेशन स्टोन रखा गया, किसके लिए, ट्रेडिशनल मेडिसिन सेंटर को ओपन किया जाएगा, जहाँ पे हमारी ट्रेडिशनल मेडिसिन मिला करेंगी। ठीक है, अब ये जो ओपनिंग की गई है, जो फाउंडेशन स्टोन रखा गया है बेसिकली, ये यहाँ पे आप देख पाओगे हमारे मॉरिशस के प्राइम मिनिस्टर के सामने रखा गया, क्योंकि ये मॉरिशस के प्राइम मिनिस्टर विजिट पर हैं, आपको ये भी पता होगा।
फिर उसके साथ साथ डब्ल्यू एच ओ के जो चीफ हैं एदनम गेब्रेसस, तो ये भी यहाँ पर आप देख पाओगे विजिट पर हैं, तो इनके सामने ये सारी ओपनिंग की गई है, ये फाउंडेशन स्टोन रखा गया है। अब इसके कुछ बेसिक्स हैं और कुछ यहाँ पर एनालिसिस है। देखो अब फिलहाल तो जैसे वन डे एग्जामिनेशन होता है, वन डे एग्जामिनेशन में आपसे पूछ लिया जाएगा directly W H O global centre for traditional medicine कहाँ ओपन किया गया है, गुजरात के जामनगर में ओपन किया गया है। लेकिन जब आप लोग यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से प्रिपरेशन कर रहे हो तो एक प्रॉपर एनालिसिस यहाँ पर रिक्वायर्ड रहेगा। वो प्रॉपर एनालिसिस के अंदर यहाँ पर इसका क्या फ़ायदा हो सकता है, क्या वर्क करेगा, कैसे काम होगा, वो सब कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर नीचे इन्फॉर्मेशन देख पा रहे होंगे, ये सब अलग अलग इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग के लिए लेकर आता हूँ, अलग अलग वेबसाइट्स पर अवेलेबल है, न्यूज़पेपर्स के अंदर अवेलेबल है, वहीं से कॉपी पेस्ट कर लिया गया है। अब इस आर्टिकल को आप कैसे रिलेट कर पाओगे, तो जीएस पेपर थ्री के अंदर एक फार्मा सेक्टर और हेल्थ साइंस का टॉपिक आपको देखने को मिलेगा, वहाँ से आप रिलेट कर पाओगे। मतलब आर्टिकल डेफिनेटली हमारे एग्जाम के सिलेबस से रिलेट हो रहा है और हमारे लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि न्यूज़पेपर को अगर यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से पढ़ रहे हो तो उससे पहले आपको सिलेबस पता होना चाहिए, क्योंकि सिलेबस नहीं पता होगा तो बहुत सारे अननेसेसरी आर्टिकल्स भी आप कवर कर लोगे, ठीक है, जैसा होता रहता है। लेकिन यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो हुआ क्या है, पीएम मोदी ने W H O director general जो डॉक्टर टेड्रोस गेब्रेसस हैं, इनके सामने यहाँ पर क्या किया गया कि एक जो हमारा ट्रेड ट्रेडिशनल मेडिसिन सेंटर है जिसका नाम है W H O global centre for traditional medicine, इसका यहाँ पर उद्घाटन किया गया जामनगर गुजरात के अंदर, इसका फाउंडेशन स्टोन रखा गया है। अब बात करते हैं पहली चीज़ तो ये ट्रेडिशनल मेडिसिन होती क्या है, तो डब्ल्यू एच ओ ने ट्रेडिशनल मेडिसिन को डिस्क्राइब किया है, बेसिकली नॉलेज है। ट्रेडिशनल मेडिसिन अपने आप में एक नॉलेज है, स्किल है। पुराने ज़माने में कुछ प्रैक्टिसेस की जाती थी जिससे मेंटल हेल्थ और फिजिकल हेल्थ को इम्प्रूव किया जाता था, वो सारी यहाँ पर ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस हैं जो कि हम लोग पुराने ज़माने में यूज़ करते थे। आज के टाइम पर भी बहुत पॉपुलर है। एग्जाम्पल जैसे कि एंशिएंट टाइम में एक्यूपंक्चर का इस्तेमाल हुआ करता था। एक्यूपंक्चर के बारे में आपको पता होगा, होता क्या है यहाँ पर एक्यूपंक्चर के अंदर आप लोग देख पाओगे एक कॉम्प्लीमेंट्री मेडिसिन है जिसके अंदर कुछ नीडल्स वगैरह होती हैं, सुइयाँ होती हैं, ठीक है, वो स्किन के अंदर लगाई जाती हैं, आपको पता होगा इसके बारे में। और उसके बाद क्या होता है, यहाँ पर बेसिकली अलग अलग फिजिकल और मेडिकल मेंटल कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए एक्यूपंक्चर का इस्तेमाल किया जाता है, मतलब वो ट्रेडिशनल तरीका है एक। उसके साथ साथ हमारी आयुर्वेदिक मेडिसिन, ठीक है, वो भी यहाँ पर ट्रेडिशनल मेडिसिन के अंदर आती हैं। उसके बाद जड़ी बूटियाँ, हर्बल के बहुत सारे मिक्सचर्स होते हैं, वो सब यहाँ पर आप देख पाओगे ट्रेडिशनल मेडिसिन के अंदर देखने को मिल जाती हैं। क्लियर हुआ? फिर ये हो गया ट्रेडिशनल मेडिसिन, इन्हीं का एक सेंटर ओपन किया गया है। नाउ डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग बात करें तो लगभग 80% जो आज के टाइम पर दुनिया भर की जनसंख्या है वो कहीं ना कहीं ट्रेडिशनल मेडिसिन का ही इस्तेमाल कर रही है। फिर उसके बाद बात करें स्पेसिफिकली भारत की, क्योंकि अभी तो हमने दुनिया भर का डेटा देखा, अब बात करें भारत के अंदर ट्रेडिशनल मेडिसिन का क्या रुतबा आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे बोला जाता है कि देखो भारत के अंदर भी बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से यहाँ पर ट्रेडिशनल मेडिसिन का यूज़ करते हैं हम लोग। यहाँ पे आप देख पाओगे लगभग आप कह सकते हो काफ़ी सारी प्रैक्टिसेस थेरेपीज़ की जाती है, जैसे योगा, आयुर्वेदा, सिद्धा आप लोग देख पाओगे, ये सब India के ट्रेडिशन का ही पार्ट रहा है बहुत लंबे समय से। साथ साथ होम्योपैथी आप देख पाओगे, ये भी यहाँ पर India के ट्रेडिशन का पार्ट रहा बहुत लंबे समय से।
फिर आयुर्वेदा, योगा, ये हमारे पूरे कंट्री के अंदर बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो परफॉर्म किया जाता है। देन उसके बाद एक सिद्ध सिस्टम होता है जो कि तमिलनाडु और केरला के अंदर परफॉर्म किया जाता है। देन उसके बाद सोवा रिग्पा सिस्टम होता है जो कि लद्दाख के अंदर, प्लस जो हिमालयन रीजन है जैसे कि सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, दार्जिलिंग, लाहौल स्पीति, वहाँ पर जो है इसको परफॉर्म किया जाता है। तो बहुत सारे हमारे पास एंशिएंट ट्रेडिशंस हैं, ट्रेडिशंस जो मेडिसिन्स हैं, अलग अलग हमारे पास स्किल्स हैं, नॉलेजेस हैं, और उन सब चीज़ों को हम लोग लगातार प्रैक्टिस कर रहे हैं। क्लियर हुआ? अब क्वेश्चन ये आता है कि चलो हमने ट्रेडिशनल मेडिसिन समझ लिया, उसका कुछ डेटा समझ लिया, भारत के अंदर क्या डेटा है वो हमने समझ लिया, ग्लोबल डेटा क्या है वो समझ लिया। अब बात करते हैं ये जो सेंटर ओपन करा गया है ये किस चीज़ के लिए ओपन किया गया है, यहाँ पर होगा क्या ट्रेडिशनल मेडिसिन का, तो अब इसको देखते हैं। तो जो जी सी टी एम है, जी सी टी एम जैसे मैंने आप लोगों को बताया इसकी full form global centre for traditional medicine. इसका मकसद क्या होगा? इसका मकसद होगा यहाँ पर फोकस करना रिसर्च के ऊपर, ठीक है, डेटा एनालिसिस के ऊपर, जिससे हम लोग क्या कर सकें ट्रेडिशनल मेडिसिन का जो कंट्रीब्यूशन है ग्लोबल हेल्थ के ऊपर वो क्या पड़ रहा है और उस मतलब कंट्रीब्यूशन को और ज़्यादा बढ़ाया जा सके, मतलब इसके ऊपर और रिसर्च एनालिसिस करा जाएगा ट्रेडिशनल मेडिसिन के ऊपर। साथ साथ इसका मेजर फोकस होने वाला है कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन गाइडलाइंस वगैरह को यहाँ पर बनाया जाएगा, उनको डेवलप किया जाएगा जो कि ट्रेडिशनल मेडिसिन से रिलेटेड होंगी, तो वो गाइडलाइंस यहाँ पर बनाई जाएंगी। साथ ही साथ यहाँ पे बताया गया क्या होगा कि कुछ पॉलिसीज़ वगैरह, स्टैंडर्ड्स वगैरह यहाँ पर ट्रेडिशनल मेडिसिन को लेकर आए जाएंगे जो कि कंट्रीज़ की मदद करेगा कि हम लोग एक अच्छा क्वालिटी का जो हेल्थ सिस्टम है वो हम लोग बना सकें, ठीक है, ट्रेडिशनल मेडिसिन का यूज़ करके। साथ साथ यहाँ पर जो ये जी सी टी एम है ये सपोर्ट करेगा कुछ एफर्ट्स को जो कि W H O traditional medicine strategy को ही इम्प्लीमेंट करेगा। मतलब कि आप कह सकते हो, देखो होगा क्या ना, जो हमारा पूरा का पूरा सेंटर होने वाला है ये यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ के कुछ एफर्ट्स हैं जो कि ट्रेडिशनल मेडिसिन स्ट्रेटजी को लेकर काम करते हैं, उसको भी लागू करने के ऊपर फोकस करेगा। ओवरऑल सिनेरियो क्या है ना, ट्रेडिशनल मेडिसिन के ऊपर रिसर्च करना, उसको प्रमोट करना, उसका कंट्रीब्यूशन जो है दुनिया भर के हेल्थ सिस्टम के ऊपर उसको बढ़ाना, ये यहाँ पर इसका एक बेसिक सा काम होने वाला है। क्लियर हुआ? तो ये हुआ ट्रेडिशनल मेडिसिन का मामला। अब देख पाओगे डब्ल्यू एच ओ को लेकर कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है। यहाँ पे बताया गया जो डब्ल्यू एच ओ के मेंबर्स हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के आज के टाइम पर टोटल कितने मेंबर्स हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग बता सकते हो। यहाँ पे बताया गया ऑलमोस्ट जितने भी मेंबर्स हैं वो सभी कहीं ना कहीं ट्रेडिशनल मेडिसिन का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप लोग देख पाओगे इसी वजह से हम लोग की एक बॉडी की रिक्वायरमेंट पड़ रही थी। ये जो मेंबर स्टेट्स हैं इन्होंने यहाँ पर एक सपोर्ट वगैरह मांगा है कि भाई एक बॉडी होनी चाहिए, एक रिलायबल एविडेंस यहाँ पर होना चाहिए ट्रेडिशनल मेडिसिन की प्रैक्टिस और प्रोडक्ट्स को लेकर रिसर्च वगैरह करने के लिए। तो अब यहाँ पे वो जो बॉडी है ग्लोबल लेवल की बॉडी, वो यहाँ पर ओपन कर दी गई है। कहाँ पर? India के अंदर। India के अंदर खासकर गुजरात में, ठीक है। एक गुजरात में ट्रेडिशनल मेडिसिन का ग्लोबल सेंटर ओपन कर दिया गया है। क्लियर हुआ? तो ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको मिल गई। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट आर्टिकल पे देखेंगे क्या है हमारे लिए इंपॉर्टेंट।
नाउ यहाँ पे आता है अगला आर्टिकल, एक और important article, GS paper three disaster management, साथ ही साथ जीएस पेपर वन ज्योग्राफी, दोनों से यहाँ पर ये रिलेट होगा। बात की गई है थंडर स्टॉर्म देखने को मिला है और लैंडस्लाइड देखने को मिली है, और ये सब जो देखने को मिला है वो नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर, अरुणाचल प्रदेश के अंदर लैंडस्लाइड हुई है जिसकी वजह से 20 लोगों की जान जा चुकी है पिछले बहत्तर घंटों के अंदर। ये यहाँ पर इन्फॉर्मेशन निकल कर आती है क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा हुई है जिसकी वजह से लैंडस्लाइड देखने को मिली है, और लैंडस्लाइड की वजह से मतलब जो आप कह सकते हो कि ज़मीन है वो खिसक गई है नीचे, जिसकी वजह से काफ़ी सारे लोगों की जान चली गई है। क्लियर हुआ। अब वहाँ की सिनेरियो बताया गया कितनी बारिश हुई, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी कट चुकी है, वो सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट तो नहीं है। अब बात करते हैं डायरेक्टली हम लोग लैंडस्लाइड के बारे में। पहली चीज़ तो लैंडस्लाइड होती क्या है इसको समझ लो। कहोगे क्या बकवास है ये, मतलब पूछा जाता है, बिल्कुल पूछा जाता है। अगर आप लोग डेटा देखोगे तो पिछले साल यानी 2021 में यूपीएससी ने मेंस में क्वेश्चन पूछा था डायरेक्टली लैंडस्लाइड्स को लेकर। लैंडस्लाइड क्या है, क्यों होता है, इसके पीछे के कारण क्या है, प्लस यहाँ पर इसको हम लोग कैसे रोक सकते हैं, इसकी मिटिगेशन स्ट्रेटजीज़ क्या है। तो डायरेक्टली एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो चलो मैं आपको बताता हूँ लैंडस्लाइड के बारे में क्या क्या इन्फॉर्मेशन हमारे पास। देखो अब बारिश का मौसम आएगा तो लगातार हमें बहुत सारी लैंडस्लाइड्स देखने को मिलेंगे। ऐसी पिछले साल भी हुआ था कि बारिश की वजह से, हैवी रेन की वजह से बहुत सारी जगह पर केरला के अंदर, उत्तराखंड में, देन उसके बाद अरुणाचल प्रदेश में बहुत सारी लैंडस्लाइड्स हम लोगों ने देखी हैं। अब बात करते हैं होता क्या है आखिरकार। देखो आपको पता है, नाम से पता चल रहा है कि ज़मीन का नीचे खिसक जाना वो लैंडस्लाइड बोलता है। लैंडस्लाइड यहाँ पर एक मूवमेंट है, एक बड़े से रॉक का या डेब्रिस का, जो कि नीचे की साइड वो डाउन निकल कर आ जाता है, नीचे खिसक जाता है। अब बात करते हैं हम लोग यहाँ पर बहुत प्रकार के आपको अलग अलग चीज़ें देखने को मिलती हैं। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो लैंडस्लाइड में, एक सेकेंड रुक जाओ, मैं आपको बताता हूँ, पहले मेन टॉपिक पर लेकर चलता हूँ, मेन मुद्दा। तो लैंडस्लाइड का मतलब तो आपको पता चल गया कि यहाँ पे जो ज़मीन है वो नीचे खिसक जाती है। क्वेश्चन यह है कि लैंडस्लाइड के पीछे कारण क्या है, क्यों होता है आखिरकार। तो इसके पीछे का कारण है स्लोप मूवमेंट। देखो सबसे पहली बात, नीचे से की ग्रेविटी आपको देखने को मिल जाएगी, तो ग्रेविटी की वजह से लैंडस्लाइड देखने को मिल जाती है। लैंडस्लाइड कहाँ से हो रही है? ये पहाड़ है, ये हिली एरिया है, यहाँ पे पहाड़ बने हुए हैं, ठीक है। अब क्या हो रहा है, पहाड़ के ऊपर से ज़मीन नीचे खिसक जाती है, इसी को हम लोग लैंडस्लाइड बोलते हैं। बड़े बड़े हिल्स के ऊपर से यहाँ पर ज़मीन नीचे खिसक जाती है, जहाँ पर लोग रह भी रहे होते हैं, ऊपर ऊपर भी हैं, नीचे भी हैं, ठीक है। तो नीचे आप कह सकते हो ये जो ऊपर से ज़मीन खिसक के आई है, नीचे यहाँ पर लोगों को नुकसान पहुँच जाता है। तो ये सारी लैंडस्लाइड देखने को मिलती है। अब इसके पीछे कारण, जैसे मैंने आपको बताया, कारण आपको तीन प्रकार के देखने को मिलेंगे। तीन प्रकार के कारण कौन कौन से हैं? एक है जियोलॉजी, दूसरा है मॉर्फोलॉजी और तीसरा है ह्यूमन एक्टिविटी। चलो डिस्कस करते हैं। जियोलॉजी के बारे में अगर हम लोग बात करें तो जियोलॉजी के अंदर क्या होता है, देखो जो अर्थ है या फिर हमारे जो रॉक है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है। कमज़ोर होने मतलब मतलब चट्टान है बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई, फ्रैक्चर्ड हो गई, मतलब उसमें क्रैक वगैरह लग गया और फिर उसके बाद वो चटक गई। अब बारिश वगैरह पड़ी तो वो क्या होगा, वो नीचे की साइड गिर जाएगी, है ना। तो आप लोग देख पाओगे। तो ये होता है जियोलॉजी के अंदर। दूसरा होता है मॉर्फोलॉजी। मॉर्फोलॉजी में क्या होता है, आ, आप कह सकते हो एक पर्टिकुलर एरिया है जिसका वेजिटेशन पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है। मतलब क्या है, एक जगह है, एक हिल वाला एरिया है, पहाड़ के ऊपर जगह है जहाँ पे बहुत सारे पेड़ वगैरह लगे हैं, बहुत अच्छे से शानदार तरीके से हरियाली है वहाँ पर, अच्छे खासे पेड़ वगैरह लगे हुए हैं।
लेकिन कोई इंसिडेंट हुआ जिसकी वजह से यहाँ पर वो सूखा पड़ गया पूरा, पेड़ वगैरह काट दिए गए, ठीक है, या फिर पेड़ वगैरह वहाँ से हट गए, तो उससे क्या होगा, उससे भी लैंडस्लाइड देखने को मिल सकता है। अब आप कहोगे उससे क्यों देखने को मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे पहले पेड़ थे और उन पेड़ की जड़ों ने उस वाली जो मिट्टी है उसको जकड़ के रख रखा था, ठीक है। अब क्या हुआ, वो जो पेड़ है उसको उखाड़ दिया गया या काट दिया गया या फिर वही वेजिटेशन जैसे भी बर्बाद किया गया है या जैसे भी ख़त्म हुआ वेजिटेशन, उसकी वजह से क्या हुआ, वो सॉइल लूज़ हो जाएगी और अगेन यहाँ पर लैंडस्लाइड देखने को आपको मिल जाएगा। फिर लास्ट में यहाँ पर एक और कारण आता है, वो है ह्यूमन एक्टिविटी। ह्यूमन एक्टिविटी की जब हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख पाओगे बहुत सारे काम हैं मानव के जो भी हो रहे हैं। एक कंस्ट्रक्शन लगातार हो रहा है पहाड़ी इलाकों में, आप देख पाओगे लगातार बहुत सारा कंस्ट्रक्शन हम लोग देख पाते हैं, ठीक है, रिजॉर्ट्स वगैरह बनाए जा रहे हैं, जिसकी वजह से भी लैंडस्लाइड यहाँ पर देखने को मिल जाती है, रिस्क जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये तो हुए हमारे कारण। अब बात करते हैं कौन-कौन से रीजन हैं जहाँ पे लैंडस्लाइड देखने को मिलता है या कहाँ पर सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। अगर मैं कॉन्टिनेंट वाइज बात करूँ, जैसे अलग-अलग कॉन्टिनेंट आपको देखने को मिलते हैं, वैसे हम लोग बात करते हैं एशिया की, तो एशिया के अंदर सबसे ज़्यादा लैंडस्लाइड होती है और इसी लैंडस्लाइड की वजह से सबसे ज़्यादा डैमेजेस और लॉस भी देखने को मिलता है, ये यहाँ पर बताया गया। फिर उसके बाद बताया गया अगर हम लोग बात करें India की, तो पूरे एशिया के अंदर India सबसे ज़्यादा वर्स्ट अफेक्टेड एरिया आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पर सबसे ज़्यादा लैंडस्लाइड के इंसिडेंट देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं कि इनको हम कैसे रोक सकते हैं, ठीक है, कम कैसे कर सकते हैं। तो पहली चीज़ तो भाई अपनी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ के ऊपर रोक लगा दो। आज के टाइम पर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़, डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा चल रही हैं, जैसे कि यहाँ पर रोड्स, डैम्स वगैरह यहाँ पर बनाए जा रहे हैं जहाँ पे लैंडस्लाइड सबसे ज़्यादा होती हैं, तो उसको रोकना होगा। प्लस जो यहाँ पर वैलीज़ के ऊपर एग्रीकल्चर चलता है उसको थोड़ा सा लिमिट करना होगा। आज के टाइम पर वैलीज़ में एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा हो रहा है, जिसकी वजह से भी लैंडस्लाइड देखने को मिल जाती है, ये यहाँ पर बताया गया। प्लस उसके बाद जो भी बड़े-बड़े सेटलमेंट्स हैं, देखो वो बनाए जा रहे हैं। कुछ ऐसे जोन्स हैं जो कि वल्नरेबिलिटी के अंदर आते हैं कि भाई यहाँ पर खतरा है, लैंडस्लाइड वगैरह हो सकती है, वहाँ पे बड़े-बड़े सेटलमेंट्स बनते चले जा रहे हैं, ठीक है, तो उसको भी थोड़ा सा कंट्रोल करना होगा, उसको भी रोकना होगा। फिर साथ साथ बताया गया जो टेरेस फार्मिंग है उसको एंकरेज करो, मतलब कि अगर हम लोग बात करें नॉर्थ ईस्टर्न हिल स्टेट्स की, जहाँ पर आप कह सकते हो कि कल्टीवेशन है, आ, वो अभी भी यहाँ पर क्या है, स्लैश बर्न शिफ्टिंग कल्टीवेशन चल रहा है, तो इसको थोड़ा सा आपको रोकना होगा। यहाँ पे आप टेरेस फार्मिंग का इस्तेमाल कर सकते हो, टेरेस फार्मिंग को आपको बढ़ावा देना होगा, तो टेरेस फार्मिंग की वजह से भी हम लोग लैंडस्लाइड वगैरह को रोक पाएंगे। तो ये कुछ यहाँ पर फीचर्स हो गई। तो मैंने आपका पूरा क्वेश्चन डिस्कस कर लिया है, लैंडस्लाइड क्या होती है, क्या-क्या कारण होते हैं, कौन-कौन से रीजन में सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा, प्लस इसको हम लोग कैसे रोक सकते हैं। क्लियर हुआ? तो एक और यहाँ पे टॉपिक आपका कवर हो चुका है। आगे चलते हैं अगले आर्टिकल पर। एक डेटा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने एक स्टेटमेंट दिया है, बोला गया कि जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका है यहाँ पर लगभग 20 मिलियन लोग स्टार्व कर सकते हैं, मतलब 20 मिलियन लोग स्टारवेशन के रिस्क पर हैं, मतलब कि आप कह सकते हो भुखमरी की रिस्क पर आपको देखने को मिल रहे हैं, और 20 मिलियन अपने आप में बहुत ये बड़ा डेटा आपको देखने को मिल जाएगा।
ठीक है। और इसके पीछे का कारण है कि भाई आज के टाइम पर बारिश बहुत देरी से आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगी, जिसकी वजह से बहुत ख़तरनाक तरीके से सूखा पड़ चुका है, कुछ भी ग्रोथ नहीं हो पा रही है वहाँ पर, और इसी की वजह से यहाँ पर एक सबसे बड़ा ह्यूमैनिटेरियन डिजास्टर हम लोग देख पाएंगे, ठीक है। तो ये वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की तरफ से स्टेटमेंट है। आपसे एक सिंपल सा क्वेश्चन बनता है, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, वो आपको नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। तो आपका क्वेश्चन होगा एक चीज़ और कि भाई यहाँ पर हॉर्न ऑफ अफ्रीका के बारे में चर्चा की गई, तो हॉर्न ऑफ अफ्रीका क्या है ये भी बता दो, ठीक है। लोकेशन ध्यान रखना, लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट बन जाती है। तो जब आप लोग अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को देखते हो तो यहाँ पे जो सींग सा ये निकला हुआ है ना, इसी को हम लोग हॉर्न ऑफ अफ्रीका बोलते हैं। अब हॉर्न ऑफ अफ्रीका में आपको चार देश देखने को मिलते हैं। वो चार देश कौन-कौन से हैं? वो है सोमालिया, इथियोपिया, एरिट्रिया और जिबूटी। ये यहाँ पर बस इतना हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहलाता है। तो आप कहोगे याद कैसे रखेंगे, तो याद रखने का बहुत आसान तरीका है, यहाँ पर सीड करके ध्यान रखना। सीड मतलब जो बीज होता है ना, अब यार बन जा डी बन गया। अब यहाँ पर सीड से ध्यान रख सकते हो, एस से सोमालिया, ई से इथियोपिया, ई से एरिट्रिया और डी से जिबूटी। तो ये यहाँ पर हमारा पूरा का पूरा हॉर्न ऑफ अफ्रीका बन जाता है। यहीं की बात हो रही है कि यहाँ पे क्राइसिस बहुत ज़्यादा देखने को मिलने वाले हैं, आने वाले टाइम पर भुखमरी और ज़्यादा देखने को मिल सकती है। क्लियर हुआ? फिर आपको पता होगा डेली बेसिस पर हम लोग एक मेंस के क्वेश्चन को भी लेते हैं, तो मेंस का क्वेश्चन भी आप लोगों के लिए वीडियो के लास्ट में या फिर जब हम लोग अभी एडिटोरियल डिस्कशन पर आएंगे तब मैं आपके साथ वो मेंस का क्वेश्चन भी डिस्कस करूंगा, ठीक है। बाकी आप लोगों के लिए एक एथिक्स का कोड भी जोड़ने की यहाँ पर मैंने कोशिश की है, तो मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों के लिए डेली बेसिस पर एथिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से यानी जीएस पेपर 4 के पॉइंट ऑफ व्यू से भी एक कोट ऐड कर दूँ, ठीक है। हम लोग क्या है सारी प्रिपरेशन कर रहे हैं, डेली बेसिस पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रीलिम्स का डिस्कस किए जा रहे हैं, ठीक है। मेंस के क्वेश्चन कर रहे हैं हम लोग, मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख रहे हैं, प्लस एनालिसिस चल रहा है, प्रॉपर नोट्स चल रहे हैं, सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर कर रहे हैं। बट क्या है अभी जीएस पेपर 4 एथिक्स को हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा इग्नोर कर देते हैं ना। अ, तो यहाँ पे मैं कोशिश करूँगा कि आप लोगों के लिए, अ, बहुत सारी केस स्टडीज़ भी लेकर आता रहूँ और साथ साथ यहाँ पर कुछ कोट्स वगैरह ऐड करने की मेरी यहाँ पर कोशिश रहेगी, ठीक है, ताकि आप लोग डेली बेसिस पर कुछ ना कुछ अपने पास लिख कर रख सको। क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, देखो एथिक्स के अंदर सबसे बड़ा प्लस पॉइंट क्या है, जिसके पास सबसे ज़्यादा कोट है, जिसने सबसे ज़्यादा यहाँ पर कोट्स मेंशन किए हैं अपने पेपर के अंदर, वहाँ पे जो नंबर है, नंबर का एक बहुत बड़ा फ़र्क पड़ जाता है। आप लोगों को इसके बारे में पता ही है जो भी यहाँ पर प्रिपरेशन करता है। तो जो कोट्स वगैरह मैं कोशिश करूंगा कि आपको डेली बेसिस पर कुछ ना कुछ दे सकूं, जैसे कि ये कोट जो है ये वॉर से संबंधित है और आज के टाइम पर रशिया यूक्रेन के बीच में वॉर चल रहा है, है ना, तो उस चीज़ से रिलेटेड आप ये कोट देख पाओगे। टोनी बेन का कोट है, इन्होंने यहाँ पर बोला है all war represents a failure of diplomacy. तो मतलब जितने भी युद्ध होते हैं वो यहाँ पर डिप्लोमेसी के फेलियर को रिप्रेजेंट करते हैं। मतलब क्या है, डिप्लोमेसी क्या होता है, यहाँ पर बेसिकली एक स्किल है जिसमें क्या होता है इंटरनेशनल रिलेशंस को मैनेज किया जाता है अच्छे से, वो सारी बातें आप देख पाओगे, है ना। तो क्या है आज के टाइम पर चीज़ें अच्छे से मैनेज हो नहीं पा रही हैं, जो कूटनीति है उसका एक सबसे बड़ा फेलियर ये देखने को मिलेगा जो भी यहाँ पर ये वॉर हो रही है, ठीक है। तो आप मतलब वॉर के पर्सपेक्टिव से इस वाले कोट को अपने पास लिख कर रख सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ पर आप लोगों को हेल्पफुल लगता है तो लिख सकते हो, नहीं लगता तो कोई बात नहीं, यहाँ पर इसको ऐसे स्किप भी कर सकते हो। आगे चलते हैं अगले आर्टिकल पर।
देन उसके बाद पहले एडिटोरियल डिस्कशन पर आएंगे, एडिटोरियल्स को हम लोग कवर करेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स हैं हमारे पास जहाँ पर एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए, एक्स्ट्रा चाहिए, तो हम लोग पहले उनको देखेंगे। तो एडिटोरियल में हमारे पास आज लगभग तीन चार एडिटोरियल हैं जो कि बहुत ज़बरदस्त है। एक आर्टिकल ये है, इसको डिस्कस करेंगे हम लोग। फिर उसके साथ साथ यहाँ पर नेक्स्ट एडिटोरियल आपको ये डेटा पॉइंट देखने को मिलेगा। ये डेटा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट इस डेटा पॉइंट से रिलेटेड पूरे Newspaper के अंदर चार आर्टिकल और देखने को मिल जाएंगे, तो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा सारी इन्फॉर्मेशन और आपको कुछ इस आर्टिकल से रिलेटेड बताऊंगा अलग से, ठीक है। यूपीएससी पहले क्वेश्चन पूछ चुका है, वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। देन उसके बाद टेक्स्ट और कॉन्टेक्स्ट पर एक इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, मतलब आपको पढ़ के मज़ा आ जाने वाला है, एक नया कॉन्सेप्ट सीखने वाला हूँ। इनफैक्ट मैंने भी यहाँ पर कुछ नए सीखा है, तो यहाँ पर बहुत कुछ जानने को मिलेगा इस वाले आर्टिकल में। इलॉन मस्क ट्विटर की लड़ाई चल रही है, लेकिन उसके बीच में एक पॉइजन पिल करके कॉन्सेप्ट चर्चा में आ चुका है। तो पॉइजन पिल पिल क्या होता है हम लोग इसको समझेंगे। देन उसके बाद इस पेज पर और कुछ नहीं है। अगले पेज पर आप टेक्स्ट और कॉन्टेक्स्ट पर एक टर्म देखोगे, पेनॉप्टिक पेनॉप्टिकॉनिज्म करके। तो ये क्या टर्म है इसको भी मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूंगा, इसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। पहले चलो हम लोग इसी वाले एडिटोरियल को देखते हैं। The various corporate defence mechanism against the hostile take over. अब ये पूरा मतलब क्या है इसको समझाता हूँ मैं आपको एक एक भाषा में, सिंपल से शब्दों में आप लोगों को एक एक पॉइंट अच्छे से समझा दूंगा। बस खाली आपको करना है क्या, एक बार चाहो तो आप लोग रीड वगैरह कर सकते हो। बस खाली करना क्या है, ध्यान से सारी चीज़ें सुनते हुए चलना कान खोलकर। बाकी जो थंबनेल में आपने देखा होगा एक आर्टिकल, वही बहुत इंटरेस्टिंग सा आर्टिकल है, वो भी मैं आपके साथ एडिटोरियल डिस्कशन के बाद यहाँ पे डिस्कस करूँगा। यहाँ पे चर्चा की गई है पॉइजन पिल की। अब पॉइजन पिल को डायरेक्टली समझाने से पहले मैं आपको कुछ बैकग्राउंड समझाता हूँ, क्योंकि बैकग्राउंड बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको पता होगा रिसेंटली इलॉन मस्क और ट्विटर के बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट सा देखने को मिल रहा है। इलॉन मस्क ने अपने ट्विटर हैंडल पर एक पोल करवाया, ठीक है, वो पोल वाला यार मैंने पिक्चर लगाया तो था, अब पता नहीं कहाँ गया, हाँ है। अब ये इलॉन मस्क के जो ऑफिशियल ट्विटर है वहीं से स्क्रीनशॉट लिया गया है। पंद्रह अप्रैल को यहाँ पर इन्होंने पोल करवाया। पोल ये करवाया कि taking Twitter private at fifty four point two zero dollar should be up to shareholders not up to the board. यहाँ पर बेसिकली आप देख पाओगे, अच्छा ये वाला ट्वीट नहीं है, वो एक दूसरा ट्वीट था, मुझे लग रहा है मैं वो लगाना भूल गया, चलो कोई बात नहीं, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ क्या हुआ था एग्जैक्टली, ठीक है। ये वाला ट्वीट नहीं है, मैं लेकर आया था, वो गायब हो गया यार, पता नहीं, हो सकता है कि मैंने यहाँ पर इस पोस्ट ना कर पाया हूँ। तो आ, हुआ क्या था, इन्होंने यहाँ पर ट्वीट ये किया था कि देखो कि ट्विटर क्या कर रहा है, ट्विटर यहाँ पर बेसिकली अच्छे से काम कर रहा है, इंडिपेंडेंटली लोगों को बोलने का मौका दे रहा है या नहीं दे रहा, तो इस प्रकार से यहाँ पर ट्वीट किया गया। तो लोगों ने यहाँ पर आप कह सकते हो कि नाम ही वोट दिया, और यहाँ पे आप लोग देख पाओगे कि ट्विटर जो है बेसिकली आज के टाइम पर लोगों के ऊपर रोक लगा देता है, बोलने के ऊपर रोक लगा देता है कि अगर कोई कुछ बोल रहा है तो उसका ट्विटर हैंडल डिलीट हो जाता है, आप लोग देख पाओगे, ठीक है। तो इस प्रकार की चीज़ें नज़र आती हैं। तो इस प्रकार की चीज़ों के बिल्कुल अगेंस्ट में है इलॉन मस्क। इलॉन मस्क का कहना है भाई सबके पास बोलने का अधिकार है, तो ट्विटर को ये बोलने का अधिकार देना चाहिए। ट्विटर अपनी मनमानी कर रहा है, जिसको ब्लॉक करना है उसको ब्लॉक कर देता है, या फिर किसी के जो भी यहाँ पर कमेंट होता है उस कमेंट के नीचे मैनिपुलेटेड लिख देता है कि यहाँ पर सच हो सकता है, झूठ हो सकता है, हमें नहीं पता। तो ट्विटर इस प्रकार के कुछ काम कर रहा है जो कि इलॉन मस्क को बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहे हैं। अब इसी चक्कर में क्या हुआ, इलॉन मस्क ने बहुत सारे शेयर्स परचेज़ किए थे ट्विटर के, आपको पता होगा, है ना। तो इलॉन मस्क के पास आज के टाइम पर ट्विटर के 9.2% के आसपास शेयर देखने को मिलेंगे। तो 9.2% शेयर इलॉन मस्क के पास में है ट्विटर के। अब मतलब अभी सबसे बड़ी शेयर होल्डिंग ट्विटर की इलॉन मस्क के पास में देखने को मिल जाती है। मतलब इतनी ट्विटर की शेयर होल्डिंग है कि ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के अंदर बैठ सकते हैं। अब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कौन होते हैं? कंपनी के मालिक, जो कि आपस में बैठकर डिस्कशन लेते हैं, कंपनीज के डिसीजन को लेते हैं। अब क्या हुआ कि जो इलॉन मस्क हैं, इलॉन मस्क यहाँ पर चाहते हैं कि मैं पूरा ट्विटर को खरीदूँ, मतलब जो शेयर है मेरा भी जो 9.2% का स्टेक है इसको मैं 100% स्टेक में बदलना चाहता हूँ। इलॉन मस्क ने एक ऑफ़र कर दिया। आप देख पाओगे इन्होंने खुद एक ट्वीट करके बताया, आई मेड एन ऑफर। इन्होंने ऑफ़र किया, ऑफ़र क्या किया कि ट्विटर को मैं तिरालीस बिलियन डॉलर में परचेज़ कर लूँगा, 43 बिलियन डॉलर्स में आपको पूरे दूंगा, ठीक है, और आप यहाँ पर इतना पैसा लो और पूरा ट्विटर मुझे दे दो। अब ये इनका एक स्टेटमेंट निकल कर आया। अब इससे क्या हुआ, इससे तो यहाँ पर कंपनीज़ के अंदर एक तरीके से पूरी हलचल मच गई कि यार इलॉन मस्क यहाँ पे पूरा ट्विटर खरीदने के लिए तैयार हैं, है ना। अब इलॉन मस्क का कहना यह कि ट्विटर को खरीद के मैं पूरा प्राइवेट कर दूंगा और फिर अपने हिसाब से जिसको जो बोलने की मर्ज़ी है, बिल्कुल फ्री ऑफ स्पीच, यहाँ पर जो भी बोलना है वो बोलो आराम से, है ना। तो ये आपको देखने को मिलेगा इलॉन मस्क का स्टेटमेंट। अब क्या होता है कि इस चीज़ की जब ये मतलब सुनवाई होती है पूरी तरह से कि हाँ ट्विटर खरीदने को तैयार हैं इलॉन मस्क, तो इसकी वजह से यहाँ पर कंपनी के अंदर बहुत भूचाल सा आ जाता है कि यार कभी भी कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अब ये जो ट्विटर है इसको ये ले सकते हैं इलॉन मस्क, तो इन्होंने कुछ स्टेप उठाया, मतलब ट्विटर को खरीदने के लिए यहाँ पर इलॉन मस्क तैयार हो गए, पैसा भी यहाँ पर देने के लिए तैयार हो गए, बट ट्विटर ने यहाँ पर एक स्टेप उठाया, वो है पॉइजन पिल का। अब ये पॉइजन पिल का स्टेटमेंट क्या है मैं आपको समझाता हूँ, क्योंकि अभी हुआ क्या, जब इलॉन मस्क ट्विटर को खरीद रहे थे तो पहली बात तो उन्होंने मना कर दिया कंपनीज़ वालों ने। अब आप कहोगे कंपनी जब बेच नहीं रही है अपने आप को तो कैसे होगा, तो बेसिकली क्या है ना, किसी कंपनी के जो शेयर हैं वो यहाँ पर पब्लिकली अवेलेबल है। आपको पता होगा स्टॉक मार्केट के बारे में क्या होता है, वो जो कंपनी है वो लिस्ट हो जाती है मार्केट के अंदर, तो उसके शेयर्स जो है अवेलेबल हो जाते हैं। अब कोई भी व्यक्ति यहाँ पर उन शेयर को परचेज़ कर सकता है। तो ऐसे इलॉन मस्क चाहते हैं कि मैं सारे शेयर परचेज़ कर लूँ और ट्विटर को अपना ही पूरी तरह से बना लूँ। तो क्या हुआ, अभी जो शेयर्स है ट्विटर के वो काफ़ी सारे लोगों के पास में हैं। तो इलॉन मस्क ने बोला भाई आप लोगों के पास में जितने भी लोगों के पास में ट्विटर के शेयर्स हैं चलो लाओ और मुझे यहाँ पर वो शेयर्स दे दो, मैं यहाँ पर सबसे ख़रीद लूँगा, ठीक है। ये यहाँ पर इनका स्टेटमेंट था। और जो ट्विटर का शेयर है वो आज के टाइम पर 40 बिलियन डॉलर्स के आसपास आपको देखने को मिलेगा, और जो कि काफ़ी तेज़ी से बढ़ चुका है। पिछले कुछ टाइम में आप देख पाओगे 50 बिलियन डॉलर तक ये पहुँच चुका है, क्योंकि यहाँ पर इलॉन मस्क को लेकर काफ़ी चर्चा होने लगी है। इस वजह से आप देख पाओगे शेयर का जो प्राइस है ट्विटर का वो लगातार इंक्रीज़ होता हुआ, पहले डाउन था, अब यहाँ पर कितनी तेज़ी से इकट्ठा यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आया है। अब क्या हुआ, जब इन्होंने बोला कि लोगों से कि आओ भाई हमें यहाँ पर अपने शेयर मुझे दे दो, ठीक है, मैं परचेज़ कर लूँगा सबके शेयर।
अब इसकी वजह से कंपनी और घबरा गई। कंपनी का कहना था भाई ये तो अगर ज़्यादा शेयर ऑब्वियस सी बातें चले जाएंगे, इसमें तो हम कुछ कर नहीं सकते क्योंकि हमारे शेयर अवेलेबल हैं। अब ज़्यादा शेयर चले जाएंगे तो फिर ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर कहीं ना कहीं इलॉन मस्क का जो रोल है वो बढ़ जाएगा ट्विटर के अंदर। अब इसकी वजह से कंपनी ने अपना एक पत्ता फेंका, वो है पॉइजन पिल का। अब कंपनी ने यहाँ पर एक पॉइजन पिल का पत्ता फेंका है, ये क्या है हम इसको समझते हैं। अब पॉइजन पिल की पहली डेफिनेशन क्या होता है इसको आप थोड़ा समझो। Poison pill is strategy used by target company to avoid hostile take over completely और at least slow down acquiring process by making it costly और अनअट्रैक्टिव। तो इसकी डेफिनेशन से आप समझ गए होंगे। मतलब क्या है कि जैसे ट्विटर अब बिकने पर आया, लग रहा था भाई यहाँ पर सिचुएशन ख़राब हो सकती है, तो ट्विटर ने क्या किया, अपने लोगों से बोल दिया कि मतलब जिसके पास भी शेयर है कि भाई अगर इलॉन मस्क आपसे ख़रीदने आएँ, बोलें कि आप यहाँ पर अपना शेयर दे दो, अगर इलॉन मस्क ये बोलते हैं तो इलॉन मस्क के ये बोलना कि शेयर ले लो, चलो कोई बात नहीं, लेकिन आपको 40 बिलियन डॉलर नहीं में नहीं देंगे, बहुत ज़्यादा हाई पैसे में देंगे, ठीक है, 200 बिलियन 300 बिलियन डॉलर्स में शेयर लेना है तो ले लो। तो इससे क्या होगा, इससे इलॉन मस्क यहाँ पर वो शेयर नहीं ले पाएंगे। ये यहाँ पर कि कंपनी को कॉस्टली बना देना, बहुत ज़्यादा कॉस्टली बना देना और अनअट्रैक्टिव बना देना, जिससे कि यहाँ पर वो जो दूसरे व्यक्ति खरीदने में आया है कंपनी को, वो यहाँ पर उसको ख़रीद ना पाए, ठीक है, या फिर उसकी जो एक्वायरिंग का प्रोसेस है वो पूरी तरह से डाउन हो जाए। क्लियर हुआ। बाकी जो ट्विटर का शेयर है, अभी यहाँ पर एक चर्चा हो रही थी कि भाई इलॉन मस्क ऐसे बन चुके हैं जिनके पास ट्विटर के सबसे ज़्यादा शेयर हैं, तो ऐसा नहीं है। ट्विटर के शेयर इलॉन मस्क से पहले एक और यहाँ पर ग्रुप है जिसका नाम है वैनगार्ड ग्रुप। वैनगार्ड ग्रुप के पास यहाँ पर 10.3% के शेयर देखने को मिल जाते हैं, तो आप लोग को ये भी ध्यान रखना है। तो क्लियर हुआ ना, ये पूरा का पूरा प्रोसेस क्या है मैंने आप लोगों को सिंपल से शब्दों में समझा दिया है। ट्विटर और इलॉन मस्क का क्या कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है। 9.2% का स्टेक आज के टाइम पर इलॉन मस्क ट्विटर के अंदर रखते हैं, 100% चाहते हैं। लेकिन अभी आपका एक और क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन यहाँ पर क्या है कि 15% पर इनकी रोक लग जाती है, ठीक है। अब क्या है, जो पॉइजन पिल है वो यहाँ पर दिया गया है। पॉइजन पिल मतलब कोई ऐसा जहर की गोली नहीं है, जहर की दवाई नहीं है, लेकिन पॉइजन पिल क्या है ये आप लोगों ने देख लिया कि भाई यहाँ पर जो कंपनी है उसको महंगा कर दिया जाएगा, उसको कॉस्टली बना दिया जाएगा, जिससे कि यहाँ पर इलॉन मस्क इसको परचेस ना कर पाएँ। तो डेफिनेशन मैंने आपको सिंपल सी बता दी है, पूरा बैकग्राउंड समझा दिया है कि पूरा इतिहास क्या रहा है और कैसे कैसे यहाँ पर काम कर रहा है। तो पॉइजन पिल के बारे में डेफिनेशन दी गई। बाकी यहाँ पर किस किस के पास कितने कितने शेयर हैं, बहुत सारी बकवास भी है, उसको इग्नोर करके डायरेक्ट इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने आप लोगों को कवर करवा दी है, ठीक है। आगे चलते हैं। चलो, आई होप आप लोगों ने बहुत कुछ यहाँ पर इस पर्टिकुलर आर्टिकल से नया नया सीख लिया है। इसके बाद इसी के ऊपर एक आपको डेटा पॉइंट देखने को मिलेगा, ये भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। हम लोग देख पा रहे हैं बहुत सारे राज्यों के अंदर बिजली कट रही है लगातार, उसके पीछे का रीज़न क्या है तो इसको समझते हैं।
अब हुआ क्या, देखो एक चीज़ यहाँ पे मैं सुबह जब देख रहा था तो मुझे एक चीज़ हंसी भी आ रही थी, वो ये है कि जैसे मैंने इस डेटा पॉइंट को देखा और पूरे न्यूज़पेपर में इस डेटा पॉइंट को लेकर चार आर्टिकल और हैं, बड़े-बड़े आर्टिकल कवर करे गए हैं। एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारे लिए बन चुका है, आने वाले टाइम पर बहुत सारे आर्टिकल इसके ऊपर आने वाले हैं। तो आज से चार दिन पहले मैं ऑलरेडी आर्टिकल कवर कर चुका हूँ आपके डेली Current Affairs वाले वीडियो के अंदर, क्योंकि मैं एक बार मतलब चार दिन पहले लाइव मिंट न्यूज़पेपर पढ़ रहा था, ठीक है, मतलब पढ़ लेता हूँ यार कभी कभी अलग अलग न्यूज़पेपर, टाइम मिलता है तो मैं दूसरे न्यूज़पेपर भी खोल के देख लेता हूँ, इंडियन एक्सप्रेस, लाइव मिंट। तो लाइव मिंट उस दिन मैंने खोला हुआ था। अब लाइव मिंट पर एक ऑथर ने एडिटोरियल ही लिखा हुआ था, वो एडिटोरियल ही उसके ऊपर था, लूमिंग क्राइसिस के ऊपर। तो वो एडिटोरियल जब मैंने पढ़ा तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि हाँ, और इम्पोर्टेंट भी लगा, ऑब्वियस ही बात है। तो क्या हुआ, वो एडिटोरियल मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिया था Current Affairs के वीडियो में, तो आप देख पाओगे वही चीज़ें अब यहाँ पर The Hindu के अंदर कवर हो रही हैं। क्लियर हुआ? तो चलो मैं आपको बताता हूँ एग्जैक्टली क्या क्या हो रहा है। तो India के अंदर पावर क्राइसिस देखने को मिल रहे हैं और आने वाले टाइम पर ये पावर क्राइसिस और ज़्यादा बढ़ सकते हैं, मतलब कि बिजलियाँ वगैरह और ज़्यादा कट सकती हैं। तो कॉन्टेक्स्ट यह है कि भाई लगातार गर्मी बढ़ रही है, टेम्परेचर लगातार इंक्रीज़ हो रहा है, ठीक है, बहुत सारे हिस्सों में देश के। तो क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है टेम्परेचर बढ़ेगा तो उससे पावर की डिमांड भी बढ़ेगी, इलेक्ट्रिसिटी भी ज़्यादा चाहिए, फ्रिज, कूलर, एसी सब कुछ चलेगा, तो यहाँ पर बिजली की डिमांड ज़्यादा रहने वाली है। और इसी की वजह से बहुत सारे राज्यों के अंदर पावर आउटेज देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट कौन कौन से राज्यों में देखने को मिल रहा है, तो आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, तेलंगाना, उसके बाद महाराष्ट्र, यहाँ पे आप देख पाओगे बहुत सारे पावर आउटेज फेस कर रहे हैं। अब जो ये पावर आउटेज फेस कर रहे हैं वही बताया कि भाई यहाँ पर इसके पीछे का रीज़न क्या है, बिजलियाँ जा रही हैं क्यों, क्या रीज़न है इसके पीछे का। रीज़न यह है कि भाई कोयले की कमी पड़ चुकी है, कोल स्टॉक यहाँ पर कम हो चुका है। जो कोल स्टॉक है हमारे पावर जनरेशन कंपनीज के पास में, देखो आपको आगे काफ़ी सारी टर्म्स मिलेंगी, मैं आपको पहले ही समझाता हुआ चल रहा हूँ। जेनकोस, जेनकोस क्या है, पावर जनरेशन कंपनीज जो कि बिजली को बना रही हैं, जनरेट कर रही हैं। तो क्या हुआ, जो बिजली को बना रही हैं उन कंपनीज के पास में कोयले का स्टॉक नहीं है, क्योंकि बिजली कैसे बनती है, कोयले को जलाकर बनती है। अब कोयले का स्टॉक प्रॉपर है नहीं तो कोयला जलेगा नहीं, जलेगा नहीं तो बिजली बनेगी नहीं। तो इसी की वजह से यहाँ पर क्या हुआ, बिजली का एक शॉर्टेज आपको देखने को मिलेगा। अब क्वेश्चन ये है, कॉल कोल का कितना शॉर्टेज पड़ चुका है, मतलब फिर भी क्या है हाल ये बताओ। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, नॉर्मली जो एक पावर प्लांट होता है, पावर प्लांट के अंदर बिजली बनती है कोयला जलाकर। नॉर्मली जो पावर प्लांट होता है उसके पास 26 दिन का कोयल का स्टॉक होता है, मतलब उसको 26 दिन के लिए मेंटेन करना होता है। मान लो कि आज कोई क्राइसिस आ गया, एक पावर प्लांट यहाँ पे लगा हुआ था, यहाँ पे कोई सिचुएशन ख़राब हो गई है, ठीक है, जहाँ पे गाड़ी वगैरह नहीं आ पा रही है, कोयला नहीं आ पा रहा है, तो उसके पास 26 दिन का ऑलरेडी स्टॉक मेंटेन रहता है कि वो 26 दिन तक बिजली बना सकता है, उसको कोई परेशानी नहीं है। मतलब नॉर्मली 26 दिन तक तो कोल स्टॉक रहता ही रहता है। लेकिन करंट टाइम पे क्या हो रहा है, यही कोल स्टॉक नहीं बचा है, ये स्टॉक हमारा ख़त्म हो रहा है, लगातार कम होता हुआ चला जा रहा है। अब इनफैक्ट हमारे पास डेटा निकल कर आता है सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी अथॉरिटी की साइड से। इन्होंने हम लोग को ये बताया कि आज के टाइम पर जो 173 पावर प्लांट्स हैं उनमें से 97 जो पावर प्लांट्स हैं वहाँ पर कोल स्टॉक के अंदर बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली है, कोयला वहाँ पर ख़त्म हो रहा है।
उसके साथ साथ यहाँ बताया गया कि भाई जो 173 पावर प्लांट्स हैं, 173 में से 155 तो नॉन पिट हेड प्लांट्स हैं जो कि अपने आप में प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। अब एक क्वेश्चन दिमाग में आएगा, सर ये नॉन पिट हेड प्लांट्स क्या होते हैं? तो ये इसको समझो हाथों हाथ, नॉन पिट हेड प्लांट्स और पिट हेड प्लांट्स ये दोनों अलग अलग होते हैं। और नॉन पिट हेड प्लांट वो होता है जो कि कोयले की खदान से बहुत दूर होता है। देखो हमारे देश में बहुत सारे पावर प्लांट्स हैं जो कि कोयले की खदान के बिल्कुल पास में, कोल माइंस के पास में देखने को मिलता है, ठीक है, जहाँ से कोयला निकला, खोद के निकाला गया और तुरंत यहाँ पर पावर प्लांट तक पहुँचा दिया गया। लेकिन हमारे पास नॉन पिट हेड प्लांट्स भी होते हैं जो कि कोयले की खदान से बहुत दूर होते हैं। कितना दूर? लगभग लगभग कोयले की खदान से 1500 किलोमीटर की दूरी पर जो होता है उसको हम लोग नॉन पिट हेड प्लांट बोलते हैं। अब यहाँ पे तो अपने आप प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, कोयले का ट्रांसपोर्टेशन प्रॉपर हो नहीं पाता, 1500 किलोमीटर का डिस्टेंस हम लोगों को तय करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर यही बताया गया कि जो आज के टाइम पर नॉन पिट हेड वाले हैं जो कि कोल माइन से बहुत ज़्यादा दूर हैं, वहाँ पर आप देख पाओगे नॉर्मल सिनेरियो से 28% तक यहाँ पर गिरावट देखने को मिल रही है। मतलब कि आप कह सकते हो कोल स्टॉक, मतलब नॉर्मल से 28% का कोल स्टॉक देखने को मिलेगा, बहुत कम पहुँच चुका है। और जो पिट हेड पावर प्लांट्स हैं, पिट हेड लगभग हमारे पास 18 पावर प्लांट्स हैं, यहाँ पर भी आप देख पाओगे जो गिरावट है वो बहुत ज़्यादा पहुँच चुकी है। मतलब ओवरऑल चाहे कोई सा ही पावर प्लांट हो, वहाँ पर कोयले की कमी यहाँ पर देखने को मिल रही है। अब एक क्वेश्चन और दिमाग में आएगा, क्या केवल कोयला ही जिम्मेदार है, कोयले का शॉर्टेज ही की वजह से यहाँ पर बिजली नहीं बन पा रही है? तो ऐसा नहीं है। देखो कोयला तो एक मेजर रीज़न हुआ, सबसे टॉप का रीज़न कोयला हुआ कि हाँ कोयले की कमी पड़ रही है। दूसरा रीज़न क्या है, प्रॉपर ट्रांसपोर्टेशन नहीं हो रहा। हमारे पास जो रेलवे के डब्बे हैं वो यहाँ पर बहुत कम है, जहाँ पे ये सामान वगैरह कोयला वाला का पहुँचाया जाता है, आपको पता होगा, इसकी कमी पड़ चुकी है। ये तो हुआ दूसरा रीज़न। अब दूसरे रीज़न के बाद तीसरा रीज़न भी आया। तीसरा रीज़न क्या है, जो स्टेट पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं। अब देखो प्रोसेस क्या होता है, एक तो पावर जनरेशन कंपनीज हो गई जेनकोस, जो कि बिजली को बना रही हैं। अब इस बिजली को बनाने के बाद बिजली खरीदता कौन है, वो स्टेट वाली कंपनीज खरीदती हैं, राज्य की डिस्कॉम कंपनीज खरीदती हैं, जिनको हम डिस्कॉम बोलते हैं। तो वो खरीद कर क्या करती हैं, डिस्ट्रीब्यूट करती हैं आपके घरों तक, है ना। अब क्या हुआ, बोला यह जा रहा है कि जो ये पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं इन्होंने अपनी पेमेंट पहले वाली क्लियर नहीं करी है, बहुत सारा पेमेंट उधार चल रहा है, ये यहाँ पर पावर जनरेशन कंपनी को दी नहीं है अभी तक। तो अब पेमेंट नहीं आएगी तो पावर जनरेशन कंपनीज कैसे आगे यहाँ पर बिजली बना पाएंगी, तो एक रीज़न ये भी है। फिर उसके बाद बताया गया चौथा रीज़न कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक, जिसकी वजह से भी आप लोग देख पाओगे बहुत सारे राज्यों के अंदर में पैसों की बहुत बड़ी कमी देखने को मिली है, जिसकी वजह से जो ये डिस्कॉम कंपनीज़ हैं जो बिजली को डिस्ट्रीब्यूट करती हैं, ये यहाँ पर बिजली बनाने वाली कंपनी को पैसा नहीं दे पाई हैं, ठीक है, जिसकी वजह से आज के टाइम पर एक बहुत बड़ा क्राइसिस देखने को मिल रहा है, कोल का शॉर्टेज हो रहा है और भी बहुत सारे अलग अलग आपको रीज़न देखने को मिलेंगे। फिर उसके बाद क्वेश्चन ये है कि कोल का शॉर्टेज हुआ क्यों, ठीक है। अब इसके पीछे का क्या कारण है, तो कोल के शॉर्टेज के पीछे का कारण है क्योंकि हमने 2015-16 के बाद में कोई बम्पर प्रोडक्शन किया ही नहीं। 2015-16 तक ही एक बम्पर प्रोडक्शन हुआ करता था कोल का, उसके बाद से कोई भी हमने ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं किया है, तो एक रीज़न आपको ये देखने को मिल जाएगा। उसके बाद केंद्र सरकार और कुछ ऐसे राज्य हैं जहाँ पर कोयला सबसे ज़्यादा मिलता है, उनके बीच में आपस में टसल देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम क्रिएट होती है। देन उसके बाद यहाँ पर और क्या बताया गया, आप देख पाओगे आ, मतलब वही पेमेंट वाला इशू हो गया कि बहुत सारी जो कंपनीज वो पेमेंट नहीं कर पा रही हैं, जिसकी वजह से आप लोग देख पाओगे कोयल का इशूज़ देखने को मिल जाता है, है ना। अब एक क्वेश्चन दिमाग में और आएगा, तो हम लोग इसको रिजॉल्व नहीं कर रहे हैं, अपने आप में प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है ये तो। हाँ, अब रिजॉल्व करने के लिए हमारी केंद्र सरकार क्या कर रही है, तो केंद्र सरकार ने यहाँ पे बोला है कि जो कोयला वगैरह होता है, कोयला वगैरह को हम लोग दूसरी इंडस्ट्रीज़ में भेजना कम करेंगे, सिर्फ और सिर्फ पावर जनरेशन के लिए हम लोग इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। बाकी जो दूसरी जगह पर कोयले का इस्तेमाल हो रहा है वहाँ पे हम लोग कम से कम फोकस करने वाले हैं अभी कुछ टाइम के लिए। साथ ही साथ यहाँ पर हमारी पावर मिनिस्ट्री ने बोला है कि हम लोग एक टोलिंग फैसिलिटी को अलाउ करने वाले हैं। टोलिंग फैसिलिटी को अलाउ करने का मतलब यह है, मान लो एक जगह पर दो पावर प्लांट्स आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। अब एक पावर प्लांट्स के पास में थोड़ा सा कोयला है और दूसरे के पास नहीं है, तो उसको मंगाना पड़ेगा बहुत लंबा डिस्टेंस तय कर कर। तो इससे अच्छा क्या है, जो कोयला पास में अवेलेबल है उसी का वो यूज़ करके लेगा, ठीक है। बाकी जो भी वो पैसे वगैरह का मैनेजमेंट है या कोयले का मैनेजमेंट है वो आगे यहाँ पर फ्यूचर में काउंट कर लिया जाएगा। वो यहाँ पर आप देख पाओगे इस फैसिलिटी को भी अलाउ कर दिया गया है। ये एक आसान तरीका है कि हम लोग ट्रांसपोर्टेशन से बच पाएंगे और यहाँ पर आराम से ही काम कर पाएंगे। क्लियर हुआ? तो कोल का स्टॉक लगातार गिर रहा है, जिसकी वजह से यह सिनेरियो देखने को मिल रहा है, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। कौन कौन से राज्य आज के टाइम पर सफ़र कर रहे हैं ये भी आप लोग को पता चल चुका है। उसके बाद यहाँ पर कुछ और भी डेटा आप लोग को मिल जाएगा। एक सेकंड रुक जाओ यार, हुआ क्या, एक सेकंड, ये पता है ये हट नहीं रहा यार, पता नहीं क्यों हो गया, हट गया। मैं सोच रहा हूँ क्या हो गया यार। चलो, तो हमने कोल प्लांट्स के बारे में पढ़ लिया, 173 कोल प्लांट्स के अंदर कहाँ कहाँ पर क्या क्या हालात हैं वो भी हम लोगों ने कवर कर लिया है। देन अब उसके बाद और क्या बताया गया, देखो इसको लेकर यूपीएससी ऑलरेडी क्वेश्चन पूछ चुका है। यार क्या प्रॉब्लम हो रही है। हाँ, क्वेश्चन क्या पूछा गया था, क्वेश्चन ये था, आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, नीचे आपको दिख रहा होगा, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. पहला स्टेटमेंट ये बोलता है जो कोल का सेक्टर है हमारा, कोल सेक्टर को नेशनलाइज किया गया था हमारी भारत सरकार के थ्रू अंडर द इंदिरा गांधी। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि आज के टाइम पर जो कोल ब्लॉक्स हैं इनको लॉटरी के बेसिस पर अलोकेट किया जाता है। ऑप्शन थ्री क्या बोल, सॉरी स्टेटमेंट थ्री क्या बोलता है कि अभी तक यहाँ पे क्या है कि इंडिया ने मतलब पहले तो अभी तक कोल इंपोर्ट करते थे, बट अब हम लोग यहाँ पर सेल्फ सफिशिएंट हो चुके हैं, अब तो हम लोग खुद खुद कोल का प्रोडक्शन करते हैं, अब हम लोग किसी से कोल यहाँ पर नहीं खरीदते हैं। तो यहाँ पे आप देख पाओगे कौन सा स्टेटमेंट सही है आपको बताना है। तो इसमें से अगर एक स्टेटमेंट भी आपको पता होगा तो आप लोग समझ पाओगे अच्छे से। जैसे कि अभी यहाँ पर तीसरा स्टेटमेंट देखो, ठीक है, ये 2019 में क्वेश्चन पूछा गया था। तीसरा स्टेटमेंट देखो, तो उस समय तो हमने कोयला बहुत सारा परचेज़ किया है, है ना। कोल के ऊपर तो अभी तक हम लोग यहाँ पर पूरी तरह से सेल्फ सफिशिएंट नहीं हो पाए, खुद प्रोडक्शन करके खुद यहाँ पर जनरेट कर रहे हैं, ऐसा तो नहीं है। हम लोग ऑस्ट्रेलिया से कितना सारा कोयला मंगाते हैं, आपको ये भी पता होगा, है ना। तो क्या है, तीसरा स्टेटमेंट तो बिल्कुल गलत है। आपने इतना समझ लिया, मतलब कोयले का प्रोडक्शन तो हम लोग खुद अपने ऊपर सेल्फ डिपेंडेंट नहीं है, अलग-अलग देशों से मंगाते हैं। तो तीसरा स्टेटमेंट गलत है। अगर आप लोगों को यही पता चल गया कि हाँ भाई तीसरा स्टेटमेंट गलत है, तो अपना आप क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। क्वेश्चन के अंदर जो आप देख पाओगे नीचे ऑप्शन में आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार में से तीन ऑप्शन के अंदर आपको मतलब तीसरा स्टेटमेंट दिया गया है, तो तीनों तो गलत हो गए, ठीक है। ऊपर वाले में, नीचे वाले में, बी सी डी तीनों के अंदर थ्री वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो तीनों गलत हो गए, बचा कौन सा, वन। तो वन ओनली, यानी कि जो कोल सेक्टर है इसको नेशनलाइज किया गया था हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर में अंडर द इंदिरा गांधी, तो वो हमारा करेक्ट ऑप्शन देखने को मिल जाता है। क्लियर हुआ? तो ये हमारे पास कोल को लेकर सारी इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है। बाकी कुछ स्टैटिक सी इन्फॉर्मेशन है वो भी ले सकते हो, क्योंकि हमारे सिलेबस के अंदर एक और टॉपिक है मिनरल एंड एनर्जी रिसोर्सेज का। देखो कोयला यहाँ पर सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला एक फॉसिल फ्यूल है। बिजली को हम लोग कोयले से बनाते हैं, इस वजह से हम लोग इसको थर्मल पावर बोलते हैं, आपको पता होगा। जो कोयला है इसको हम लोग बरीड सनशाइन बोलते हैं, दफना हुआ है, इसको हम लोग खोद कर निकालते हैं। आज के टाइम पर जो लीडिंग प्रोड्यूसर है कोयला का दुनिया भर में, वो यहाँ पर China, US, Australia, Indonesia, India देखने को मिलता है। भारत के अंदर कोल प्रोड्यूसिंग एरियाज कौन कौन से, तो रानीगंज, झारिया, धनबाद, बोकारो आपको देखने को मिल जाएगा झारखंड के अंदर। कोयले के आपको चार क्लासिफिकेशन देखने को मिलते हैं, जो क्लासिफिकेशन को डिफाइन किया गया है एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस, सब बिटुमिनस और लिग्नाइट के नाम से, है ना। तो ध्यान रख सकते हो इसके बारे में। ये इन चारों में से टॉप का कोयला वही माना जाता है जिसके अंदर कार्बन कंटेंट ज़्यादा है। ऑब्वियस सी बात है, कार्बन कंटेंट ज़्यादा होगा तो वो ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस करके हम लोगों को देगा, तो वो ज़्यादा बेहतर कोयला देखने को मिलेगा। क्लियर हुआ? तो दो एडिटोरियल ये कवर हुए। उसके बाद यहाँ पर एक एडिटोरियल छोटा सा ये दिया गया है, मतलब इसमें कुछ अलग से इन्फॉर्मेशन मतलब है नहीं, बट यहाँ पे आप कॉन्सेप्ट समझ लो, कॉन्सेप्ट क्या है, पेनॉप्टिकॉनिज्म, ठीक है, माफ़ करना अगर मैं यहाँ पर इसका गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ तो। तो यहाँ पर क्या है आखिरकार ये टर्म, मैं आपको समझाता हूँ। देखो ये बेसिकली यहाँ पर एक बिल्डिंग है विद सेल्स, यहाँ पर इसकी बिल्डिंग के ऊपर बीच में एक टावर लगा हुआ होता है, ठीक है। आप कह सकते हो कि एक व्यक्ति को पूरी तरह से निगरानी रखी जाती है। एक गार्ड है जो कि यहाँ पर सारी चीज़ें ऑब्जर्व करता है। एक टावर बीच में देखने को मिलता है जो कि सारे कैदियों को, एक जेल के अंदर सारे कैदियों को यहाँ पर ऑब्जर्व करता है, ठीक है। जो प्रिजनर्स वगैरह होते हैं वो सब टावर को देख पाएंगे, लेकिन यहाँ पर आप कह सकते हो टावर के अंदर कौन है वो नहीं देख पाएंगे। तो वो टावर बेसिकली निगरानी रखने का काम करता है इस पूरी की पूरी बिल्डिंग के अंदर, इसी को बोलते हैं। सबसे बड़ा एग्जाम्पल आज के टाइम पर का सीसीटीवी कैमरा है, ठीक है। सीसीटीवी कैमरा एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल है जिसकी मदद से हम लोग क्या करते हैं, हम लोग देख रहे हैं कैमरे को, लेकिन कोई देख मतलब कौन देख रहा है कैमरे को ये नहीं पता, बट हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कैमरे को। बाकी कैमरे से आपको कौन देख रहा है वो नहीं पता चलेगा, बट यहाँ पर क्या है कि आपके ऊपर निगरानी रखी जा रही है। तो इसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं क्या, पेनॉप्टिकॉनिज्म। अब यहाँ पे आप देख पाओगे जो थ्योरी है ना इस पर्टिकुलर टर्म की ये लाई गई थी किसके थ्रू, फैकॉल्ट के थ्रू। अब ये कौन है मैं आपको दिखाता हूँ एक सेकेंड। ये जो टर्म है ये लाया गया था इंग्लिश फिलोसोफर के थ्रू, एक आर्किटेक्ट हैं जेरेमी बेंथम, इनके थ्रू, ठीक है। तो आप लोग इसके बारे में ध्यान रख सकते हो, अदरवाइज़ कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन अलग से कुछ खास नहीं है। यहाँ पे मैं आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ। ये आप देख पाओगे इस प्रकार का ये एरिया होता है। ये मान लो पूरा का पूरा जेल हुआ, ठीक है। यहाँ पर बीच में टावर हुआ, टावर से यहाँ पर निगरानी रखी जाएगी पूरे एरिया के ऊपर, पूरे एरिया के ऊपर सर्विलांस रखा जाएगा, क्या क्या हरकतें हो रही हैं सब चीज़ों को यहाँ पर देखा जाएगा, ठीक है। इसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं पेनॉप्टिकॉनिज्म। चलो आगे बढ़ते हैं। तो मतलब एक टर्म थी, मैंने सोचा ये चलो बता देते हैं, अदरवाइज़ यहाँ पर कोई खास नहीं है। यहाँ पे क्या है आपको पता होगा डेली बेसिस पर एक क्विज़ आता है The Hindu के अंदर, है ना। अब क्विज़ बेसिकली यहाँ पर कोई काम का तो है नहीं हमारे, ऑब्वियस ही बात है, एक भी क्वेश्चन क्विज़ का यहाँ पर काम का नहीं है, तो क्विज़ वगैरह के ऊपर टाइम वेस्ट बिल्कुल मत किया करो, क्योंकि बहुत से लोगों को इंटरेस्ट आने लगता है, इसलिए लगाया कि भाई आपको इंटरेस्ट आए, है ना। तो इंटरेस्ट वगैरह आने लगता है तो ज़्यादा यहाँ पे फोकस मत किया करो। जो टॉपिक है चर्चा में वो कभी कभी पढ़ लिया करो, जैसे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है वो मैं आपको बता ही देता हूँ, जैसे भोपाल गैस स्ट्रेटजी आया था वो मैंने आपको बताया। देन उसके बाद यहाँ पर आज एक टॉपिक चर्चा में होता क्या है, आज 20 अप्रैल है, तो 20 अप्रैल 1889 के अंदर जो मोस्ट इन्फ्लुएंशियल और टायरनिकल लीडर है बी ट्वेंटी सेंचुरी का, उसने जन्म लिया था, एडोल्फ हिटलर ने, ठीक है। तो एडोल्फ हिटलर के ऊपर यहाँ पर एक क्विज दी गई है। एडोल्फ हिटलर जो कि यहाँ पर वर्ल्ड वॉर टू का एक कारण बना था, है ना। तो इसी को लेकर यहाँ पर एडोल्फ हिटलर को रिगार्डिंग एक क्विज दी गई है कि भाई उनके रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं। तो अगेन यहाँ पर क्वेश्चन सॉल्व मत करना, वर्ल्ड वॉर टू के बारे में बताया गया है, तो आपने पढ़ा ही होगा वर्ल्ड वॉर टू, नहीं पढ़ा है चलो मैं एक छोटा सा ओवरव्यू देता हूँ, हल्का सा, बहुत हल्का सा ओवरव्यू दूंगा, ज़्यादा डिटेल में बिल्कुल भी नहीं जाऊँगा, आपको एक ओवरव्यू मिल जाएगा, ठीक है। अगर मैं आपको बताऊं तो वर्ल्ड वॉर टू है, ये कब हुआ था, यह हुआ था 1939 से लेकर 1949 45 के बीच में, ठीक है। अब आप कह सकते हो ये कैसे हुआ, तो यहाँ पे आप देख पाओगे छः साल तक तो ये चला। होता क्या है, एक दिन जब जर्मनी का इन्वेजन, मतलब कि जर्मनी अटैक करता है पोलैंड को फर्स्ट ऑफ सितंबर 1939 में, उसके बाद यहाँ पर यह दुनिया भर में कॉन्फ्लिक्ट जग जाता है और उसके बाद ये वर्ल्ड वॉर टू हम लोग देख पाते हैं। और बताया जाता है वर्ल्ड वॉर टू के अंदर लगभग 60 से 80 मिलियन लोगों की जान गई थी, ठीक है। इनफैक्ट हमारी जो दुनिया भर की आबादी है उस दुनिया भर की तीन प्रतिशत आबादी ख़त्म हो गई थी वर्ल्ड वॉर टू के अंदर में, ये आप लोग देख पाओगे। और सबसे ज़्यादा कौन से लोग ख़त्म हुए थे, तो यहाँ पे बताया जाता है जो वास्ट मेजोरिटी वाले लोग हैं वो सिविलियंस की जान गई है, खासकर छः मिलियन ज्यूज़ को मार दिया गया था नाजी के अंदर में, ठीक है, जिसको आप कह सकते हो कि आ, सबसे बड़ी यहाँ पर सबसे बुरी किलिंग मानी जाती है, जो कि ज्यूज़ को मार दिया गया था लगभग छः मिलियन के आसपास ज्यूज़ को। उसके साथ साथ बताया गया वर्ल्ड वॉर टू के अंदर कौन कौन थे, तो एक तरफ एक्सिस पावर्स थी, दूसरी तरफ एलाइड पावर्स, आपको पता होगा। एक्सिस पावर में जर्मनी, इटली, जापान थे। एलाइड पावर्स में यहाँ पर France, Britain, US, Soviet Union भी हुआ करता था और चाइना का भी यहाँ पर एक इन्वॉल्वमेंट देखने को मिला करता था। अब वर्ल्ड वॉर टू के पीछे कारण क्या थे, दुनिया भर में इकोनॉमिक डिप्रेशन आ चुका था, इकोनॉमी की काफ़ी बड़ी कमी आपको देखने को मिल रही थी।
उसके साथ साथ मिलिटरिज्म का मतलब बहुत बड़ा आप कह सकते हो राइज देखने को मिल गया था जर्मनी और जापान के अंदर में। फिर यहाँ पर ट्रीटी ऑफ वर्सलीज का भी एक इम्पैक्ट देखने को मिला था। तो अब ये ट्रीटी ऑफ वर्सलीज क्या है, इसके बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जानने को मिल जाएगी आपको जब आप लोग पढ़ोगे तो। फिलहाल एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देनी थी तो मैंने आपको दे दी है, कुछ डेटा वगैरह अपने पास रख सकते हो, बाकी कोई डिटेल वगैरह वीडियो होगी तो मैं डेफिनेटली यहाँ पर इसके ऊपर बना दूंगा, तो उसके लिए परेशान ना हो, ठीक है। वैसे तो आपका ये स्टैटिक पोर्शन है, आप बुक से पढ़ोगे world war one, world war two, ये सारी चीज़ें आप लोग बुक से कवर करोगे करोगे। ओके, अब फटाफट हम लोग अपने मेंस का क्वेश्चन ले लेते हैं कि मेंस में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था वो क्या है, मतलब मेंस में क्वेश्चन जो आज का है वो क्या है, जिसका आंसर आपको लिखकर टेलीग्राम पर पोस्ट करना है। <clears throat> तो क्वेश्चन है ब्रिक्स के बारे में। पूछा गया यहाँ पर, देखो जो ये ब्रिक्स है वो लगातार ग्रो हो रहा है, लेकिन ब्रिक्स के अंदर आपको बहुत सारे चैलेंजेस आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में बताया गया कि हम लोग क्या-क्या स्टेप्स उठा सकते हैं ब्रिक्स को और ज़्यादा मजबूत करने में या फिर सस्टेनेबल बनाने में। तो कुछ दिन पहले ही मैंने आपके साथ ये डिस्कस किया था, आपको याद होगा इंडियन एक्सप्रेस का एडिटोरियल मैंने कवर किया था ब्रिक्स को लेकर, है ना। तो वही इन्फॉर्मेशन यहाँ पे कवर करवाई गई है और एक अच्छा क्वेश्चन है, मतलब पॉसिबिलिटी कि हाँ इस टाइप के क्वेश्चन बने। तो ब्रिक्स आज के टाइम पर काफ़ी सारी परेशानियां फेस कर रहा है। तो आपको पहली चीज़ क्या बतानी है, पहली चीज़ आपको अपने आंसर राइटिंग में यही बतानी है कि ब्रिक्स क्या है, बिल्कुल बेसिक से आपको स्टार्ट करना है। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको समझाना है कि हाँ वाकई में क्या-क्या चैलेंजेस ब्रिक्स के अंदर आज के टाइम पर देखने को मिल रहे हैं। देन उसके बाद यहाँ पे आपको आगे पूरी बॉडी स्ट्रक्चर इसका ड्रॉ करना है। जैसे कि मैं आप लोगों को अगर बताऊँ, एक सेकेंड रुक जाओ यार, पता नहीं क्या हो रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है स्क्रीन में, स्क्रीन मतलब हिलने लग रही है, आपको शायद नहीं दिख रही होगी, मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि स्क्रीन यार हिलने लगती है इसकी। चलो कोई बात नहीं, हाँ ठीक हो गई। तो क्या ऐसे लिख सकते हो, तो देखो सबसे पहली चीज़ आप लोग अपने इंट्रोडक्शन जैसे हम लोग स्टार्ट करते हैं, वहाँ पे आप लोग ब्रिक्स के बारे में बता सकते हो कि दुनिया भर के अंदर पॉपुलेशन में कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन है ब्रिक्स का, वो हमारी दुनिया भर की जीडीपी में कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन है ब्रिक्स का। देन उसके बाद यहाँ पर आप बता सकते हो कि ब्रिक्स आज के टाइम पर कितने सारे चैलेंजेस फेस कर रहा है, चाइना का अग्रेशन यहाँ पर फेस कर रहा है, ठीक है, ये आप लोग बता पाओगे। फिर उसके साथ साथ यहाँ पर बाद में अपने सजेशन लिख सकते हो कि आखिरकार हम लोग ब्रिक्स की सस्टेनेबिलिटी को कैसे मेंटेन कर सकते हैं, India को क्या करना चाहिए इस कॉन्टेक्स्ट में। तो ये करेक्ट बिल्कुल ऐसा आंसर ड्रॉ करने के बाद क्या करना है, आपको टेलीग्राम पर जाना है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education mains answer writing का आपको एक चैनल मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है, वहाँ पे आपको क्वेश्चन लिखा हुआ मिलेगा, उस पर नीचे कमेंट सेक्शन लिखा हुआ मिलेगा। जैसे आप कमेंट पर क्लिक करोगे आपको वो अलग पेज पर लेकर जाएगा, वहाँ पे आप अपने आंसर्स को पोस्ट कर पाओगे, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट एडिटोरियल पर आते हैं। जो अगला एडिटोरियल है वो बात करता है demolition drives violation international law. इसका मतलब क्या है, देखो यहाँ पे बताया गया कुछ, पहले हम लोग बेसिक कवर करते हैं। यहाँ पर स्टार्टिंग बताया गया न्यूज़ क्या है, न्यूज़ यह है, देखो कम्युनिकल कम्युनल क्लैश देखने को मिले हैं, ठीक है, कम्युनिटी के बेसिस पर काफ़ी सारी झड़प हुई है रामनवमी के टाइम पर, रामनवमी के प्रोसेशंस पर हमारे देश में बहुत सारे हिस्सों में झड़प देखने को मिली है। जहाँ पे मध्य प्रदेश की बात हो रही है तो मध्य प्रदेश के अंदर भी खरगोन के अंदर एक बहुत बड़ी क्लैश देखने को मिला, जहाँ पे क्या हुआ, मध्य प्रदेश सरकार ने फिर उसके बाद क्या हुआ, एक तरीके से बहुत सारे लोगों के जो घर हैं वहाँ पर बुलडोज़ कर दिया, बुलडोज़र चलवा दिया और वो घर तोड़वा दिए, ठीक है। जो भी राइट किया जा रहा था, जो भी दंगे करे जा रहे थे लोगों के थ्रू, उनके ऊपर यहाँ पर, उनके घरों के ऊपर यह बुलडोज़र चलवाया गया। नाउ स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पर क्लेम करती है कि भाई यहाँ पर इन्होंने इलीगल अक्रोचमेंट यहाँ पर क्या है, प्लस ये गलत काम कर रहे थे, ठीक है, और इसी की वजह से यहाँ पर ये सारा का सारा जो भी ये मतलब ये दंगे कर रहे थे, ठीक है, तो इसी वजह से यहाँ पर ये बुलडोज़र चलाया गया है। ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई। तो ये तो न्यूज़ थी। अब न्यूज़ के बाद ऑथर ये बोलते हैं कि भाई किसी के घर पे बुलडोज़र चलाना ये बिल्कुल भी सही नहीं है, ठीक है, ये इंटरनेशनल मतलब नेशनल लॉ के साथ साथ इंटरनेशनल लॉ के खिलाफ भी आपको देखने को मिलेगा। जो ये बुलडोजिंग मशीन है ये एक नया सिंबल आपको देखने को मिलेगा, स्टेट के पास एक नई पावर आ चुकी है, ठीक है, निर्दयता की एक नई पावर देखने को मिलेगी जो कि इंसान का घर यहाँ पर तोड़ रही है, उसका शॉप भी यहाँ पर उसको भी बुलडोज़ किया जा रहा है, ठीक है। और कहीं ना कहीं यहाँ पे बताया गया ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के बिल्कुल अगेंस्ट में देखने को मिल जाता है, ये यहाँ पर बताया गया। हम देख पाते हैं जो बुलडोज़र वाला कॉन्सेप्ट है उत्तर प्रदेश से आता है, ऐसा ऑथर मेंशन करते हैं। ऑथर ये बोलते हैं कि जब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 जब सीए को लाया जा रहा था तो बहुत प्रोटेस्ट हुआ, उत्तर प्रदेश सरकार में बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट आपको देखने को मिलेगा। तो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने यहाँ पर एक ऑर्डर पास कर दिया था कि भाई जो भी इन्होंने प्रोटेस्ट किया है, जो भी यहाँ पर तोड़फोड़ करी है, उन सारी तोड़फोड़ का जो भी रिकवरी है वो सब की जाएगी। और वो रिकवरी कैसे की गई, वो सब की गई इनके घर तोड़कर, ठीक है। जो पब्लिक प्रॉपर्टीज़ है वो यहाँ पर डिस्ट्रॉय करी गई हैं। उसी के बाद में यहाँ पर मतलब उत्तर प्रदेश सरकार का कहना ये था इन लोगों ने पब्लिक प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय करी हैं, इसके बेसिस पर यहाँ पर इनके घर पर बुलडोज़र चलाया गया है। और इसी के बेसिस पर क्या हुआ था, उत्तर प्रदेश सरकार क्या लेकर आई थी, Uttar Pradesh act sorry Uttar Pradesh recovery of damages to public and property act two twenty twenty, ये यहाँ पर एक्ट लेकर आया गया था, जहाँ पे बहुत सारी जगह पर घर तोड़े गए और ये सारी चीज़ें रिकवर करी गई हैं। क्लियर हुआ? तो पर्पज़ ये है कि भाई यहाँ पर जो ये एक्ट है बुलडोजिंग का, ये चलाना, और यहाँ पे ऑथर का कहना यह है कि जो बुलडोजिंग करी जा रही है घरों के ऊपर, ये जो नई पावर आ चुकी है स्टेट के पास में, ये कहीं ना कहीं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के ख़िलाफ़ है, साथ ही साथ इंटरनेशनल लॉ के ख़िलाफ़ भी है, जिसको भारत यहाँ पर पालन करता है, उसके खिलाफ भी आपको ये देखने को मिलेगा। ऑथर यहाँ पर बोलते हैं लोगों के पास राइट टू एडुक्वेट हाउसिंग का कॉन्सेप्ट देखने को मिलता है। ये बेसिकली जो राइट टू हाउसिंग है, लोगों के पास, सबके पास घर रहने का हक है, ठीक है। तो ये जो हक है ना, ये केवल फंडामेंटल राइट नहीं है जो कि आर्टिकल 21 के अंदर मेंशनड है, ये साथ साथ इंटरनेशनल राइट भी है। तो हमारे संविधान में आर्टिकल 21 के अंदर चीज़ें मेंशनड है, साथ ही साथ यहाँ पर जो हमारे पास इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स आपको देखने को मिलते हैं उसके बेसिस पर भी आप देख पाओगे ये जो राइट टू एडुकेट हाउसिंग है वो यहाँ पर एक राइट, एक अधिकार देखने को मिलता है लोगों का। तो उनका घर तोड़ना यहाँ पर बिल्कुल इन सब चीज़ों के खिलाफ में पहुँच जाता है। साथ ही साथ जो आर्टिकल 25 है universal declaration of human rights का, ये भी यहाँ पर यही बोलता है कि देखो हर एक व्यक्ति के पास हक है कि वो अपना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, अपनी प्रॉपर हेल्थ केयर, अपने आप को डेवलप कर सके, उसके पास food, clothing, housing, medical care, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। तो यहाँ पर मेजर क्या है, हाउसिंग का कॉन्सेप्ट भी देखने को मिलता है। तो मतलब यहाँ पर हाउसिंग के बारे में भी चर्चा की गई है, ये आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, ठीक है। तो लोगों के पास घर होना ये यहाँ पर उनका पूरा फंडामेंटल राइट है, उनका मूल अधिकार है। तो आप उनका घर तोड़ रहे हो तो कहीं ना कहीं ये वॉयलेशन कर रहे हो।
उसके साथ साथ बताया गया जो आई सी ई एस सी आर है, मतलब कि ये क्या है, तो आप देख पाओगे ये है international covenant on economic social and cultural rights, ठीक है। इसका आर्टिकल 11.1 बोलता है कि बेसिकली सभी लोगों के पास अधिकार है, उनके पास स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग किसे रहने का, साथ साथ यहाँ पर including adequate food, housing, clothing. तो अगेन इस वाले लॉ के अंदर भी हाउसिंग के बारे में चर्चा करी गई है। तो हाउसिंग के बारे में आप देख पाओगे सारे लॉ के अंदर मेंशन किया गया है कि भाई लोगों के पास घर रहने का अधिकार है, उनके पास पूरा अधिकार है कि उनके पास एक घर हो। आप यहाँ पर उसको तोड़कर वो कहीं ना कहीं वॉल्यूशन कर रहे हो। मतलब पूरे आर्टिकल के अंदर सिर्फ लॉ ही लॉ के बारे में बताया गया है, ये लॉ है वो लॉ है। उसके साथ मेंशन किया गया है जो यू डी एच आर है अगेन, ठीक है, मतलब कि universal declaration of human rights आपको ये देखने को मिलेगा। इसका आर्टिकल 21 भी बोलता है कि भाई यहाँ पर किसी के पास भी हक नहीं है कि वो किसी की प्राइवेसी में यहाँ पर एंटर कर सके और किसी को यहाँ पर इस प्रकार से एक तरीके से उनके फैमिली में यहाँ पर इंटरफेयर कर सके और अटैक कर सके। तो ये चीज़ें यहाँ पर कहीं पर भी मेंशन नहीं है, ऐसा बताया गया। साथ साथ हमारे पास international covenant on civil and political rights भी आता है। इसका आर्टिकल 17 भी यहाँ पर हर एक व्यक्ति को राइट देता है कि उसकी खुद की प्रॉपर्टी होनी चाहिए, ठीक है। तो मतलब उसकी प्रॉपर्टी है, उसके उसके ऊपर प्रॉपर्टी के ऊपर अधिकार है, तो बहुत सारे राइट्स उन लोगों को मिल जाते हैं। तो कहीं ना कहीं इसका भी वॉयलेशन हो रहा है। उसके बाद हमें बताया गया क्या हो रहा है, ज़बरदस्ती अब घर पर तोड़ने के बाद ज़बरदस्ती उनको बेदखल कर दिया जा रहा है घर से। तो जो office of high commissioner for human right है, ठीक है, ये यहाँ पर बेसिकली जाना जाता है United Nation human right office के नाम से, जिसका मेजर मकसद है प्रमोट करना ह्यूमन राइट्स को, ठीक है, उनको प्रोटेक्ट करना जो भी यहाँ पर इंटरनेशनल लॉ के अंदर अवेलेबल है। तो इसके अंदर बेसिकली ये राइट टू एडुकेट हाउसिंग के बारे में चर्चा करते हैं। अगेन फिर से यहाँ पर मतलब कि उनके पास घर होना चाहिए, अगेन वही वाली बात मेंशन की गई है। लेकिन क्या हो रहा है, उसका हनन हो रहा है, हनन होने के साथ साथ यहाँ पर उनको घर से बेदखल कर दिया जा रहा है, ठीक है, ये यहाँ पर ऑथर मेंशन करते हैं। तो जो बुलडोजिंग करी जा रही है घरों की बाय the Madhya Pradesh government, ठीक है, ये कहीं ना कहीं ज़बरदस्त तरीके से मतलब ज़बरदस्ती उन लोगों को निकाला जा रहा है, बेदखल किया जा रहा है और साथ साथ यहाँ पर जानबूझ के उनके घरों में इंटरफेयर किया जा रहा है, ये यहाँ पर ऑथर का कहना है, ठीक है। आई होप आप लोग यहाँ पर इसको काफ़ी अच्छे से समझ चुके होंगे कि एग्जैक्टली यहाँ पर ये क्या क्या चीज़ें मैंशनड है, ठीक है। तो ये था हमारा आज का एक पर्टिकुलर एडिटोरियल जिसमें काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आई होप आपको जानने को मिल चुकी है। तो ये हो गया हमारा। फिर उसके बाद हमने ये एडिटोरियल्स कवर कर ही लिए हैं। उसके बाद एक दो छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन रह गई है, उसको भी हमें कवर करना है, मैं आपको वो भी बता देता हूँ। जैसे हमने ये आर्टिकल अभी कवर कर ही लिया ऑलरेडी, ठीक है, ये डेयरी वाला और डेयरी सेक्टर को लेकर मैंने कुछ इन्फॉर्मेशन आपको दे दी है। बाकी मैंने लैंडस्लाइड के बारे में आपको बता दिया। देन उसके बाद वर्ल्ड पेज पर हम लोगों ने अभी ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका वाला आर्टिकल कवर कर लिया है। एक आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा, यहाँ पे बात की गई है जो सोलोमन आइलैंड है, सोलोमन आइलैंड के पीछे चाइना और यूएस दोनों पड़े हुए हैं। अब क्या हुआ, चाइना ने सोलोमन आइलैंड्स के साथ में एक लैंडमार्क सिक्योरिटी अग्रीमेंट कर लिया है, ठीक है। अब ये जो अग्रीमेंट कर लिया गया है इसके बेसिस पर बहुत सारा विवाद हम लोग आने वाले टाइम पर देख पाएंगे। इनफैक्ट यहाँ पर एक अग्रीमेंट हो चुका है, इस अग्रीमेंट में क्या होगा, इस एग्रीमेंट में दोनों कंट्रीज़ मिलकर कोऑपरेट करेंगी, ठीक है। इसमें क्या होगा, कुछ, अ, सोशल ऑर्डर प्रोटेक्शन को मेंटेनेंस किया जाएगा, प्लस लोगों की सेफ्टी के ऊपर ध्यान रखा जाएगा, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस यहाँ पर चाइना प्रोवाइड करवाएगा, नेचुरल डिजास्टर रिस्पॉन्स में यहाँ पर चाइना मदद करेगा सोलोमन आइलैंड की। तो सोलोमन आइलैंड को बहुत सारी मदद यहाँ पर देने वाला है, ऐसा यहाँ पर अग्रीमेंट हो चुका है दोनों कंट्रीज़ के बीच में। लेकिन इस अग्रीमेंट के खिलाफ ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूएस और Solomon island, sorry Australia, New Zealand ये और यूएस वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगे। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं चाइना का एक बहुत बड़ा रोल बन जाएगा, रोल बढ़ जाएगा सोलोमन आइलैंड के ऊपर और सोलोमन आइलैंड आने वाले टाइम पर खतरे में पहुंच जाएगा। इनफैक्ट ऑस्ट्रेलिया के फॉरेन मिनिस्टर का जो मार्जे पेन है, इनका कहना तो ये भी है कि भाई हम बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हैं इस अग्रीमेंट से और अभी तक यहाँ पर लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी है, मतलब कि अभी तक नहीं पता इन्होंने अग्रीमेंट किस किस चीज़ को लेकर किया है, धीरे धीरे बता रहे हैं और किस किस चीज़ को अग्रीमेंट लेकर अग्रीमेंट किया गया है ये भी हमारे पास प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो आने वाले टाइम पर ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा कंसर्न भी बन सकता है, ऐसा यहाँ पर ये मेंशन करते हैं। अभी फ़िलहाल मैं आप लोगों को एक चीज़ और दिखाता हूँ, एक मैप दिखा देता हूँ सोलोमन आइलैंड का, ठीक है, जिसमें आप लोग चीज़ें अच्छे से समझ पाओगे। ये हुआ है सोलोमन आइलैंड। यहाँ पे लगभग 999, लगभग 1000 के आसपास छोटे छोटे आइलैंड्स देखने को मिलते हैं, उसको मिलाकर पूरा सोलोमन आइलैंड बना हुआ है। इसकी कैपिटल होनियारा है, जैसा आप लोग यहाँ पर स्टार बना हुआ देख पा रहे होंगे। अब इसी पर एक दबदबा बनाने की कोशिश करी है किसने, चाइना ने। अब सोलोमन आइलैंड जो है वो आपको मेलानेशिया में देखने को मिलता है। देखो जो आपको ये वाला पर्टिकुलर रीजन है, ऑस्ट्रेलिया और ये वाला रीजन, ये अलग-अलग पार्ट्स में बटा हुआ है, एक माइक्रोनेशिया, मेलानेशिया, पॉलिनेशिया और ऑस्ट्रेलेशिया। तो ऑस्ट्रेलेशिया में आपको ऑस्ट्रेलिया देखने को मिलेगा, नीचे न्यूजीलैंड हो गया, इधर पॉलिनेशिया हो गया, इधर मलेनेशिया हो गया, मलेनेशिया में सोलोमन आइलैंड है। अब यहाँ पे क्या हुआ, आप देख पाओगे ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड के बराबर में ही है। तो यहाँ पे चाइना जैसे जैसे अपना इंगेजमेंट बढ़ा रहा है, इसके बेसिस पर न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया दोनों नाराज़ हो गए। और चाइना का मेजर फोकस यहाँ पर यही है कि हम लोग क्या कर सकें, इस पैसिफिक ओशन पे कंट्रोल कर सकें। अभी तक इस वाले रीजन पर किसी का भी प्रॉपर कंट्रोल देखने को मिलेगा नहीं, तो चाइना का एक बहुत बड़ा रोल यहाँ पर देखने को मिल सकता है। इसी वजह से चाइना ने अपने काफ़ी इंगेजमेंट बढ़ा दिए हैं। साथ ही साथ यूएस भी यहाँ पर इस पर्टिकुलर आइलैंड पर फोकस कर रहा है। यूएस यहाँ पर बोल रहा है कि हम लोग भी अपना जो एम्बेसी है वो सोलोमन आइलैंड पर ओपन करेंगे, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पर निकल कर आती है। क्लियर हुआ? तो ये बाकी हमने हॉर्न ऑफ अफ्रीका वाला आर्टिकल कवर कर ही लिया था। उसके बाद आएंगे पेज नंबर 14 के ऊपर, दैट इज़ बिजनेस सेक्शन। देखेंगे इकॉनमी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट आर्टिकल को। यहाँ पे इकलौता आर्टिकल है, चर्चा की गई है जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है उसने भारत की जो ग्रोथ है उसको यहाँ पर कट डाउन कर दिया है। इनफैक्ट जो फोरकास्टिंग की गई थी ये ग्रोथ की, बोला गया था ग्रोथ हमारी ज़्यादा होगी, बस इसको कट डाउन करके 8.2% कर दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर कहना यह है कि इनका कि भारत के अंदर महंगाई वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा है। तो लगातार जो ग्रोथ की फोरकास्टिंग की जाती है तो ये हमेशा चेंज होता रहता है डेटा, तो आपको ज़्यादा फोकस करना नहीं है इसके ऊपर, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। बाकी अभी आपको पता होगा हमारा थंबनेल डिस्कस करने के लिए रह गया है, तो आपको वो इन्फॉर्मेशन भी मैं आपको दूंगा, ठीक है। तो थंबनेल के अंदर क्या क्या है मैं आपको वो समझाऊंगा, आप लोग बस खाली थोड़ा सा रुक जाओ, फिर उसके बाद हम लोग अपने वीडियो को समाप्त करेंगे। तो थंबनेल में मैंने एक सेकेंड, यहाँ पर, अ, प्रेग्नेंट मैन इमोजी कंट्रोवर्सी आपको देखने को मिलेगी। अब ये कंट्रोवर्सी क्या है मैं आपको समझाता हूँ। हुआ क्या, एप्पल की साइड से, एप्पल कंपनी की साइड से क्या हुआ, इन्होंने एक इमोजी लॉन्च कर दिया। आप देख पाओगे इसके ऊपर कल रात से आर्टिकल पब्लिश हो रहे हैं। इनफैक्ट पिछला भी आर्टिकल पब्लिश हुआ था, बट यहाँ पर आप देख पाओगे ये कल रात का आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। एप्पल ने यहाँ पर प्रेग्नेंट मैन इमोजी को अपने आईफोन यूज़र्स के लिए लॉन्च कर दिया है। मतलब आप अगर आप लोग आईफोन अपडेट करते हो तो एप्पल iOS 15.4 जो अपडेट है वो यहाँ पर एक इमोजी लेकर आ चुका है प्रेग्नेंट मैन की, और ये कुछ सप्ताह पहले यहाँ पर लेकर आया गया था। और पीपल यहाँ पर जो है इसको पसंद नहीं कर रहे। लोग यहाँ पर कह रहे हैं कि देखो आप यहाँ पर जो है लेकर आए हो बिल्कुल अगेंस्ट में, क्योंकि बायोलॉजिकली ये यहाँ पर बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है कि एक आदमी ने यहाँ पर जन्म दिया हो, ठीक है, एक आदमी प्रेग्नेंट हुआ हो। तो आप कहोगे बिल्कुल ऐसा तो हुआ है, लेकिन आपने सुना होगा, एक आध नाम सुना होगा, है ना, जैसे यहाँ पर ये व्यक्ति आपको दिख रहे होंगे जो थंबनेल में लगे दिख रहे होंगे, है ना, जिनका नाम क्या है, अ, थॉमस बीटी। तो यहाँ पर क्या है, ये ट्रांससेक्सुअल देखने को मिलेंगे। तो मतलब कि अगेन वहाँ पर आप प्रॉपर जो मैन यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो कोई मेल जो है उन मेल के अंदर अभी तक कोई भी ऐसी चीज़ नहीं देखने को मिली है। अभी तक ऐसा नहीं हुआ है कि जो वो प्रॉपर कोई मेल है तो वो यहाँ पे प्रेग्नेंट हुआ हो, ठीक है, तो आप लोग देख पाओगे। लेकिन यहाँ पर इस केस में कहीं ना कहीं प्रेगनेंसी पॉसिबल हो पाएगी, बट जो प्रॉपर मेल होगा तो वहाँ पर कोई भी प्रेगनेंसी का केस आपको नहीं देखने को मिलेगा। अभी तक कोई ऐसा केस नहीं देखने को मिला है जो कि यहाँ पर एप्पल ने अपने इमोजी के अंदर दिखाया, ठीक है। इमोजी कैसा है जो कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा होगा, एक मैन है, मतलब ये इमोजी ऐसा आपको ये देखने को मिलेगा जिसको कि प्रेग्नेंट आपको देखने को मिलेगा। लोग इसी के अगेंस्ट में लोग पसंद नहीं कर रहे हैं बिल्कुल भी। इनफैक्ट लोगों से बोला जा रहा है भाई एप्पल को अपडेट ही मत करो, अपडेट नहीं करोगे तो यहाँ पर आपके पास इमोजी नहीं आएगी। आप देख पाओगे इसके ऊपर काफ़ी सारे ट्वीट्स भी करे गए कि भाई एप्पल को शर्म आनी चाहिए अपने ऊपर, ये क्या दिखा रहे हैं यार, जो चीज़ें पॉसिबल नहीं है वो चीज़ें यहाँ पर दिखाई जा रही हैं। तो ये यहाँ पर एक छोटी सी कंट्रोवर्सी थी। आई होप आप लोगों को यहाँ पर इसके बारे में समझ में आ गया होगा। कल इसके बारे में यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन कवर करवाई जा रही थी, ठीक है। तो आई होप आपको यहाँ पर पूरा का पूरा न्यूज़पेपर एनालिसिस समझ में आ चुका है। अब फटाफट हम लोग अपने क्वेश्चन को देखते हैं। स्टार्टिंग में जो आपसे क्वेश्चन लिया गया था प्रीलिम्स का, जैसे मैंने आपको बोला था इस क्वेश्चन का आंसर मैं आप लोगों को वीडियो के लास्ट में दूंगा। तो 2011 में क्वेश्चन पूछा गया था, ग्लोबल ऑयल प्राइस के कॉन्टेक्स्ट में जो ब्रेंट क्रूड ऑयल है इसके रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि ये क्रूड ऑयल का एक क्लासिफिकेशन है, बिल्कुल सही है, एक कच्चा ही तेल का क्लासिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा, तो पहला स्टेटमेंट करेक्ट है। दूसरा स्टेटमेंट ये नॉर्थ सी में पाया जाता है, बिल्कुल आपको नॉर्थ सी में पाया जाता है, देखने को मिलेगा, तो दूसरा स्टेटमेंट भी करेक्ट है। तीसरा स्टेटमेंट बोलता है इसके अंदर सल्फर नहीं होता, तो दू-, तीसरा स्टेटमेंट गलत है क्योंकि इसके अंदर सल्फर होता है, ठीक है। डब्ल्यू टी आई के अंदर सल्फर कम होता है, इसके अंदर सल्फर आपको देखने को मिलेगा ज़्यादा ही आप होता है, ठीक है। तो क्या है इसका जो करेक्ट आंसर आपको वन एंड थ्री देखने को मिलेगा, तो आंसर इसका बी, सॉरी वन एंड टू है ना, मैंने वन एंड टू बोला ना, नॉर्थ सी के अंदर इसका सोर्स देखने को मिलेगा प्लस क्रूड ऑयल है, तो वन एंड टू यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, तो आंसर इसका बी करेक्ट आंसर है, ध्यान रखना, ठीक है। बाकी सारी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को दे ही चुका हूँ इसके बारे में।
यार पता नहीं क्या हो रहा है स्क्रीन पर, आज बहुत परेशान कर दिया। रुक कितना रहा है, चलो हो गया सही। अब यहाँ पर आप देख पाओगे ब्रेंट क्रूड को लेकर ये यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दी गई है जो कि मैंने आपको समझा दिया। ब्रेंट क्रूड बिल्कुल आपको नॉर्थ सी से निकलता हुआ देखने को मिलेगा और इसके अंदर सल्फर होता है, ऐसा नहीं यहाँ पर सल्फर नहीं होता है। तो इस वजह से तीसरा स्टेटमेंट गलत हुआ और पहला दूसरा स्टेटमेंट सही हुआ, तो C sorry B is the correct answer. ठीक है, तो गाइज यहाँ पर इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर का समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।